Hello everyone, very good afternoon. एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने इस स्पेशल CTET स्पेशल मैराथन में, जहां पर हम लोग कर रहे हैं इस बार के अगस्त एग्जाम के लिए प्रिपरेशन। अगस्त के में जो आपका सीटेट होने वाला है उसे करेंगे इस बार टारगेट। इससे पहले आप सभी को पता है कि एक क्लास हमारी हो चुकी है जो कि मैराथन से ही आपकी आई थी, और आज भी हम लोग करेंगे एक मेगा मैराथन आपकी CTET exam के लिए। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें, ये पूरी की पूरी क्लास महत्वपूर्ण रहेगी उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो कि तैयारी कर रही है बिहार शिक्षक भर्ती, बिहार सुपर टेट, क्योंकि आपको पता है ये क्लास रहने वाली है एनसीईआरटी बेस्ड और आपके बिहार में भी एनसीईआरटी को जो है फोकस किया जाएगा। साथ ही साथ आपको बता देते हैं जितने बच्चे एमपी टेट वर्ग दो चयन परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये कॉन्सेप्ट आपको रिवाइज करवाने वाले हैं आपके सेशन में। तो एक बार जल्दी से सभी बच्चे जल्दी से जुड़ेंगे और स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को। पहले तो एक बार जल्दी से बताएंगे कौन-कौन रेडी है इस सेशन के लिए। और जैसे कि पहले वाला सेशन, इसके पहले हम आपको बता देते हमने बायो का एक कंप्लीट रिवीजन किया था, है ना। अगर आप में से किसी को याद हो, बायो का एक खतरनाक रिवीजन किया था और जिसमें कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बायो के किए थे। बस उसी कॉन्सेप्ट को ध्यान रखते हुए जो भी कॉन्सेप्ट हमारे थोड़े बहुत बायो के बच गए थे वो करेंगे। साथ ही साथ आज के सेशन में फिजिक्स को पूरी तरीके से रिवाइज करने वाले हैं। तो पहले तो आप सभी को जुड़ जाना है और बता देना है आप सभी अपने फ्रेंड्स को कि क्लास आपकी स्टार्ट हो चुकी है। ये Science की मैराथन जो जिसका पार्ट टू, जिसका पार्ट टू एक तरीके से आप कह सकते हो, और ये पार्ट टू जो है पूरी तरीके से एनसीईआरटी बेस्ड है। साथ ही साथ इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मिलने वाले हैं, ठीक है। CTET के लिए महत्वपूर्ण रहने वाली है, बिहार के लिए महत्वपूर्ण रहेगी, हर एक एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। एक बार जल्दी से थम्स अप करेंगे कि क्या आपकी क्लास स्टार्ट करी जाए। और इससे पहले आप सबने बायो के, बायो की क्लास को देख ली होगी, ये उम्मीद करते हैं, इसलिए क्योंकि जो कॉन्सेप्ट आपको बताए जा चुके हैं अब वो आपको नहीं बताए जाएंगे, उसके आगे की चीजें आज के सेशन में पढ़ेंगे। तो जितने बच्चे हैं, अ, इसके पहले सैटरडे में एक बजे आपकी क्लास हुई थी, वो सभी बच्चे देख लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। और पोल भी लगा हुआ है, मतलब पूरी तरीके से क्लास रेडी। और पहला क्वेश्चन हमारे बीच, मधुमेह रोग, बहुत ही इजी क्वेश्चन, मधुमेह रोग किस हार्मोन द्वारा नियंत्रित होता है? जल्दी से बताएंगे। मधुमेह रोग, मधुमेह रोग का संबंध हमारी बॉडी के किस ऑर्गन से, ये भी बताएंगे। बिल्कुल सही। अगर हम बात करते हैं हमारी बॉडी में अंतःस्रावी ग्रंथियों की, अंतःस्रावी ग्रंथियों की बात करते हैं तो कौन-कौन सी हो जाती हैं? पीयूष, पिट्यूटरी, ऐसे ही करके थाइमस, थायराइड, सारी की सारी जो ग्रंथियां होती हैं ये हमारी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है, ठीक है, जिनमें कि जैसे पैनक्रियाज की बात करते, अग्न्याशय की बात करते, तो ये हमारा क्या हो जाता है, मिश्रित ग्रंथि होती है। अंतःस्रावी ग्रंथि भी होती है और बहिःस्रावी ग्रंथि भी होती है। मतलब ये रस को भी रिलीज करती है और ये हार्मोन को भी रिलीज करती है। तो मधुमेह रोग का संबंध किस हार्मोन से होता है? तो ये इंसुलिन हार्मोन, जो कि कहाँ से रिलीज होता है, ये आपके अग्न्याशय से रिलीज होता है, पैनक्रियाज से रिलीज होता है। बी ऑप्शन हंड्रेड परसेंट, मतलब सारे के सारे टॉपर आज हमारी क्लास में पढ़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन पर चलने से पहले आप सभी अग्न्याशय के बारे में देख सकते हो, पैनक्रियाज के बारे में देख सकते हो। यह एक प्रकार की मिश्रित ग्रंथि होती है, हेट्रोक्राइन ग्लैंड होती है, जो कि अग्न्याशयी रस को भी रिलीज करती है, साथ ही साथ हार्मोन को भी रिलीज करती है। कौन कौन से हार्मोन हो जाते हैं? इंसुलिन हार्मोन, ग्लूकागोन हार्मोन और ये सोमैटोस्टैटिन हार्मोन। दो प्रकार की कोशिकाएं बनी हुई होती है, एसिनर सेल्स होती हैं और आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं भी होती हैं। लैंगरहैंस की द्वीपिका में दो प्रकार की कोशिका होती है, alpha cell and beta cell. उन्हीं बीटा सेल से ही इनका निर्माण होता है। आगे देखेंगे टैडपोल, क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। टैडपोल जिस जल में वृद्धि कर रही है उसमें उनका कायांतरण मतलब वृद्धि करके वयस्क बनना तभी संभव होता है जब उस जल में पर्याप्त मात्रा में क्या होता है, कैल्शियम, ऑक्सीजन, आयोडीन, मिनरल्स। समझ लो सौ प्रश्न आज के सेशन में रहेंगे, सौ नहीं भी कर पाए तो अस्सी से ज्यादा प्रश्न आज के सेशन में करेंगे। तो पूरा मतलब जरूरी नहीं है कि आप बीच में ज्वाइन करो, जब से जुड़ो अंत तक की जुड़े रहोगे पूरा रिवाइज हो जाएगा। आपको पता है कि टैडपोल जिस जल में वृद्धि करते हैं उनको बढ़ने के लिए पर्याप्त मात्रा में जल में आयोडीन का रहना आवश्यक होता है। किसका रहना आवश्यक होता है? आयोडीन का। और कुछ लोगों ने गलत कर दिया है, कोई बात नहीं। जैसे कि आप देख रहे हो अंडे होते हैं, अंडे जो है जल में जब आयोडीन प्रेजेंट होता है उससे ये आसानी से टैडपोल में बदल जाते हैं। उसके बाद और भी थोड़ा सा बड़ा टैडपोल होता है, उसके बाद फाइनली ये वयस्क एक मेढक तैयार हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। ये पौधों से संबंधित पार्ट जो कि हमने उस दिन नहीं देख पाए थे सैटरडे वाली क्लास में। पौधों का मादा जननांग एक्स कहलाता है। इसके तीन भाग होते हैं, जिसमें मुख्यतः वाई पराग कणों के लिए ग्रहणशील सतह, जेड में निषेचन होता है। एक्स वाई जेड क्या है, जल्दी से आंसर करेंगे। पोल भी दिया जाएगा और इसी के साथ में हम चीजें समझाते भी रहेंगे। आपको फिगर दिखाते हैं कुछ चीजें। जैसे ये पुष्प का देख रहे हो, जैसे ये पुष्प देख रहे हो तो इसके कई सारे पार्ट होते हैं। अगर हम इस पार्ट की बात करेंगे तो इसका ऊपर वाले हिस्सा को क्या कहा जाता है, एंथर कहते हैं, और इसका ये वाला हिस्सा इसे हम क्या कहते हैं, फिलामेंट कहते हैं। आप सभी जानते हो ये किसके पार्ट होते हैं, ये पार्ट होते हैं हमारे स्टेमन के, या जिसको हम कह सकते हैं पुंकेसर के। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि पुष्प में मादा जनन भाग कौन सा होता है? स्टैमेन। स्टैमेन के कौन से पार्ट होते हैं? एंथर और फिलामेंट। लेकिन इसी में ही बात करेंगे मादा जनन अंग, ठीक है, मादा जनन अंग या फिर स्त्री केसर। स्त्री केसर कौन सा होता है? पिस्टिल होता है, जिसके कौन कौन से पार्ट होते हैं? स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, ठीक है, तीन पार्ट होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। यहाँ पर सबसे ऊपर वाले पार्ट में स्टिग्मा, जहां पर परागकण आकर के रखते, स्टाइल से होते हुए जाते और उस ओवरी में बहुत सारे अंडे एक साथ में इकट्ठे हो जाते, इसे कहते हैं ओवरी। आई बात समझ में? तो पौधे का मादा जननांग भाग एक्स कहलाता है, ठीक है, एक्स कहलाता है। एक्स का मतलब क्या है? पिस्टल, मादा जननांग भाग। इसके तीन भाग होते हैं, वाई पराग कणों में ग्रहण करने के लिए होता है, मतलब स्टिग्मा पराग कणों के ग्रहण करने के लिए, तथा ओव्यूल्स बीजांड जो है निषेचन होता है बीजांड में। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? ए वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। उम्मीद है सारी चीजें समझ में आई होंगी जो हम बताना चाह रहे हैं तुम्हें, ठीक है। इसके अलावा भी चीजें देखेंगे। अगला प्रश्न, नीचे दिए गए कौन से पद किसी पुष्प में मादा भाग को संगठित करते हैं? मादा भाग किसी भी फूल में मादा भाग कौन सा होता है? Stigma, ovary and stamen, stigma, ovary and style, stamen, ovary and style, stamen, petals and sepals. जल्दी से आंसर करेंगे। मादा जनन भाग अभी आपको बताया गया है, स्टैमेन पुंकेसर भाग होता है, मेल वाला पार्ट होता है। ऐसे भी करके याद रख सकते हो, स्टैमेन में लास्ट में मेन आ रहा है और मैन का प्लूरल क्या होता है? मेन होता है, तो आप आसानी से काट दोगे, ठीक है। मादा जनन भाग पूछ रहा, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। बी वाला पार्ट अपने आप से आपको आंसर में दिख रहा है और आप सभी लोग आंसर मार्क कर दो भी बी वाला आंसर 98%। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलने से पहले ये एक फ्लावर है, फूल है, फूल के पार्ट हम देखेंगे। जो ये हरे वाले हिस्से होते हैं, हरे वाले हिस्से होते हैं जिसको हम क्या कह दिया जाता है, इसके अंदर यहाँ पर पिस्टिल होती है, ये ऊपर एंथर है, ये वाले पार्ट तुम्हारे स्टेमन होते हैं। अगर हम बात करते हैं स्टेमन की, पुंकेसर की, पुंकेसर के कौन कौन से भाग होते हैं, तो दो भाग होते हैं, एंथर और फिलामेंट। और अगर हम पिस्टिल की बात करते हैं, तीन पार्ट होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, ठीक है, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी तीन पार्ट होते हैं। इसके अलावा इसी में रिवाइज कर सकते हो कि जिन भी पौधों की पत्तियां में रेटिकुलेट वेनेशन होता है उनकी जड़ें टैप रूट होती हैं। फाइब्रस रूट की बात करेंगे, जिनकी पौधों की पत्तियों में पैरेलल वेनेशन होता है वो तुम्हारी फाइब्रस रूट होती है। ये लीफ का वेनेशन देख सकते हो, ये जो किनारे किनारे ये लाइंस होती है इन्हें वेन्स कहते हैं, बीच वाले पार्ट को हम मिडरिब कहते हैं। इसके अलावा इसमें जो है पैरेलल वेनेशन देखने को मिलता है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, कुछ ही प्रश्न बायो से मिलेंगे, उसके बाद आपकी फिजिक्स स्टार्ट हो जाएगी। नीचे दिए गए पदों के विभिन्न संयोजनों में से जंतु कोशिका संदर्भ पदों का कौन सा संयोजन सही है? जंतु कोशिका के बारे में बताना है। एनिमल सेल, आप जानते हो प्लांट सेल और एनिमल सेल में बेसिक डिफरेंस होता है। कौन सा बेसिक डिफरेंस होता है कि जो जंतु कोशिका होती है उसमें सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होते हैं। इसके अलावा उसमें जो है उसमें जो है क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट नहीं होते हैं। इसके अलावा जैसे कि सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होते तो जंतु कोशिका का कौन सा पार्ट हो जाएगा जिसमें सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है, क्रोमोसोम पाए जाते हैं, राइबोसोम पाए जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया पाई जाती है। यही एलिमिनेशन मेथड आपको अपने एग्जाम में लगाना है, जिसमें कि आप देख सकते हो कैसे आपने एलिमिनेशन द्वारा क्वेश्चन को पूरी तरीके से बिना पढ़े हुए सारे ऑप्शन को टिक कर दिया कि भाई प्लांट सेल में सेल वॉल होती है, क्लोरोप्लास्ट होती है, एनिमल में पाए नहीं जाते, क्रॉस कर देंगे, अपना आंसर को मार्क कर देंगे। 88% सबने आंसर सही कर दिया। इसके अलावा फिगर देखेंगे, जैसा कि आप देख रहे हो, या आप देख रहे हो सेंटर में कौन सी कोशिका है, जंतु कोशिका है, जिसके बाहर अगर आप देखो तो सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा झिल्ली, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है। इसके अलावा लाइसोसोम, राइबोसोम, तारक काय, centrosome, mitochondria, rough endoplasmic reticulum, cytoplasm, केंद्रक, केंद्र की झिल्ली, चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी बॉडी, ये सारी पाई जाती है। प्लांट सेल की बात करते हैं तो प्लांट सेल की विशेषता यही होती है कि इसमें क्या पाई जाती है, एक्स्ट्रा के फॉर्म में कोशिका भित्ति, सेल वॉल पाई जाती है। सेल वॉल के साथ साथ एक बड़ी सी वैक्यूल्स पाई जाती है, इसमें बड़ी सी वैक्यूल्स, इसके साथ साथ इसमें हरित लवक क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। और एक मुख्य विशेषता कि इसके पास में, ठीक है, मतलब सतह के पास में इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, केंद्रक प्रेजेंट होता है, ये आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे, इसी से संबंधित प्रश्न था, इसी से संबंधित प्रश्न था, पोल दे रहे, आप सभी आंसर करेंगे। Part of cell, cytoplasm, nucleus, cell wall, cell membrane and chloroplast, किसमें किसमें पाई जाती है और किसमें नहीं पाई जाती है, कौन सा वाला किसकी विशेषता है, जल्दी से आंसर करेंगे। मैंने स्पीड लगा रखी है, कोई नहीं मीना, स्पीड लगा नहीं, बिना स्पीड के ही तुम्हें स्पीड समझ आ रही है, मतलब आप समझ सकते हो कि दो घंटे में भाई, दो घंटे में सौ क्वेश्चन कैसे करोगे, वो एग्जाम हॉल में भी तो तुम्हें करने हैं ना, ढाई घंटे में डेढ़ सौ क्वेश्चन एग्जाम हॉल में। अगर पढ़ने की स्पीड नहीं बढ़ाओगे, क्वेश्चन को पढ़ने की हंड्रेड परसेंट हमसे लिखवा लो, तुम्हारा पेपर छूट जाएगा, ठीक है, क्योंकि इस बार ऑफलाइन पेपर है, तुम्हें ओएमआर भी फिल करनी पड़ेगी, तो इसलिए पढ़ने वाली स्पीड बढ़ाओ। आप बात करते हैं ए में, भाई ए ऐसा ऑर्गेनल है जिसमें साइटोप्लाज्म भी है, न्यूक्लियस भी है, सेल वॉल भी है, सेल मेम्ब्रेन भी है, क्लोरोप्लास्ट भी है। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये प्लांट सेल की बात कर रहा है। बी की बात करेंगे तो बी में जो है सेल वॉल नहीं पाई जाती है, क्लोरोप्लास्ट नहीं पाई जाती, इसका मतलब ये एनिमल सेल की बात कर रहा है। सी की बात करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है। सिर्फ और सिर्फ क्या नहीं पाया जाता है? क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है। तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसमें, क्या लगा दोगे आप आंसर? क्लोरोप्लास्ट तो सब में पाया जाता है, प्लांट सेल में ही कुछ में क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है। प्लास्टिड होता है, प्लास्टिड का क्लोरोप्लास्ट वाला पार्ट नहीं पाया जाता है। तो करेक्ट आंसर कौन सा वाला हो जाएगा? ए वाला आंसर। देखते हैं कितने लोगों ने सही लगाया है। ओ कुछ भी नहीं, मतलब तुम सब जो है डब्बा खाली कर गए इसका। क्लोरोप्लास्ट सेल वॉल प्रेजेंट है, आप जानते हो जैसे कुछ चीजें ऐसी होती है ना प्लास्टिड के रूप में उसमें क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है, लेकिन जड़ें जैसे शकरकंद वगैरह हो गया, अवर्णी लवक जिनमें पाए जाते हैं, सेल वॉल तो होती है लेकिन क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है। बेचारी का तो तुम सब इतने सारे लोग, इतने सारे लोग और यहाँ पर देख रहे हो ये बेचारी का डब्बा खाली है, कुछ तुम लोग कर ही नहीं पाए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन सा कार्य केंद्रक का कार्य नहीं है? केंद्रक का जय जवान जय किसान जय विज्ञान, बिल्कुल। और बढ़िया तरीके से आप सभी को आंसर करते रहने और लगातार हर एक विषय की मैराथन आपको मिल रही है ताकि आप एग्जाम में बढ़िया तरीके से कर सको। केंद्रक का कार्य कौन सा नहीं है? कोशिकाओं को आकार व सुदृढ़ता प्रदान करना, जीन के रूप में जनक से संतति तक अभिलक्षणों को स्थानांतरित करना। चलो पोल दे देते वरना तुम लोग कहोगे मेरा आंसर आ नहीं पाया, हमने तो आंसर किया था। एक नियंत्रण केंद्र की तरह कोशिका के क्रियाकलापों को नियंत्रित करना, कोशिका द्रव्य और केंद्रक के मध्य पदार्थों की गतिविधि करना। जल्दी से बताएंगे क्या हो जाएगा। केंद्रक का कार्य कहीं ना कहीं आप जानते हो कोशिका विभाजन में मदद करता है। केंद्रक कोशिका द्रव्य और केंद्रक के मध्य पदार्थों के स्थानांतरण में मदद करता है, लेकिन कभी भी कोशिका को आकार ये प्रदान नहीं करता है। आकार प्रदान करने के लिए बहुत सारी चीजें होती हैं। आकार और सुदृढ़ता प्रदान करने के लिए केंद्रक, वही केंद्रक जिनको क्या कहा जाता है, कोशिका का दिमाग, कोशिका का मस्तिष्क, ठीक है, डायरेक्टर ऑफ सेल, कोशिका केंद्रक को ही तो कहते हैं। और फिर ये भी जब यही करने लगेंगे तो फिर इनको डायरेक्टर हम क्यों कहेंगे। 87%, चलो तुमने इज्जत बचा ली इस क्वेश्चन में। आगे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट, प्रश्न संख्या आठ, माइटोकॉन्ड्रिया का रिलेशन अगर एटीपी से है, या मतलब माइटोकॉन्ड्रिया एटीपी से रिलेशन जिस तरीके से रखता है उसी प्रकार से राइबोसोम का संबंध किससे है। आप जानते हो माइटोकॉन्ड्रिया हमारी कैसी होती है, डबल लेयर्ड होती है, है ना, डबल लेयर्ड होती है, एक आउटर मेम्ब्रेन और एक इनर मेम्ब्रेन, जिसके अंदर एक क्या पाया जाता है, जिसके अंदर एक झिल्ली पाई जाती है, मतलब एक मैट्रिक्स पाया जाता है, इसी के अंदर एक मैट्रिक्स भरा हुआ होता है और इनके अंदर एक उंगली नुमा संरचना होती है जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम क्रिस्टी कहते हैं। ये क्रिस्टी क्या करती है, ये क्रिस्टी इस समय ग्लूकोज को किसमें बदल रही होती है, एटीपी में। वही एटीपी है जिनको हम क्या कहते हैं, adenosine triphosphate, energy currency of the cell. तो माइटोकॉन्ड्रिया का रिलेशन अगर एटीपी से, तो राइबोसोम का रिलेशन प्रोटीन से होता है, क्योंकि राइबोसोम जो है प्रोटीन सिंथेसिस का, प्रोटीन संश्लेषण का काम करता है। तो बी वाला आंसर आपका सही है। ओ पोल तो दिया ही नहीं, चलो कोई बात नहीं, आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, question number nine, which of the following pairs is related to the inheritance of characters. नीचे दिए गए गुणकों में से किन युगल लक्ष्यों की अनुवांशिकता से संबंधित है? अनुवांशिकता सब बच्चे देखो, एनसीईआरटी के क्वेश्चन है, नाइन टेंथ इलेवेंथ सबके मिक्स क्वेश्चन है, सबके काम के हैं, इतना समझ लो। ऐसा कुछ भी नहीं है कि एक लोग को पढ़ा रहे हैं दूसरे लोग को कहे तुम चले जाओ, सब देख रहे हैं, एनसीईआरटी तो है ये। क्रोमोसोम तथा जीन, इनका संबंध अनुवांशिकता से, आप जानते हो ना अनुवांशिकता की इकाई किसको कहते हैं, जीन को कहते हैं। क्या अनुवांशिकता में माइटोकॉन्ड्रिया? नहीं भाई। क्या सेल मेम्ब्रेन? बिल्कुल भी नहीं। क्लोरोप्लास्ट एंड सेल मेम्ब्रेन? बिल्कुल भी नहीं। अनुवांशिकता से संबंध रखते हैं क्रोमोसोम्स एंड जीन। कौन रखता है? क्रोमोसोम एंड जीन रखते हैं। और क्रोमोसोम जल्दी से बताएँगे, गुणसूत्रों की खोज किसने करी थी, गुणसूत्र का नामकरण किसने किया था? अभी कल की क्लास में पढ़े, जल्दी से बता दो। गुणसूत्रों की खोज किसने करी? गुणसूत्र को गुणसूत्र, इनकी बुआ कौन है, नाम किसने दिया था इनको, जल्दी से बताएँगे। ये पलाडे कहाँ से बीच में आ गए? वोल्डेयर ने नाम दिया था, बहुत बढ़िया। लेकिन खोज किसने करी थी? स्ट्रॉन्सबर्ग ने खोज करी थी, बहुत जबरदस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, लेकिन पता नहीं हमने क्या है, कहाँ बीच में आ गए हैं, भटक गए रास्ता। चलो अच्छा आगे देखते हैं। और इसमें कौन सा वाला सही था? पहला वाला। ओ शिट, पोल फिर से नहीं दिया। चलो अच्छा, यहाँ कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे, थोड़ा आँखों पर रोशनी डालेंगे और सबको एक समान नजर से देखेंगे, ठीक है। थोड़ा आँखों पर रोशनी डालेंगे और ये बिग बॉस की आँख है, सबको एक समान नजर से देखना है इस प्रश्न को, मतलब सभी बच्चे सही आंसर करेंगे। कॉर्निया का क्या काम होता है, आइरिस का क्या काम होता है, प्यूपिल का क्या काम होता है, रेटिना का, का क्या काम होता है और सिलेरी मसल्स का क्या काम होता है, जल्दी से बताएँगे। और हम देंगे पोल, देखेंगे भाई क्या क्या बता ले जा रहे हो। देखेंगे आँखों के कौन कौन से पार्ट होते हैं। आँखों के बीच जो पुतली तुम्हारी दिखाई देती है उसके चारों तरफ होती है कॉर्निया, सॉरी आइरिस। सबसे आगे वाला पार्ट कौन सा होता है? वो होता है कॉर्निया। सबसे अंदर लाइट जाती है वो होती है रेटिना। जल्दी से बताएँगे बी वाला आंसर पक्का, पक्का बी वाला आंसर। भटक तो नहीं रहे हो अपने रास्ते से? चलो भैया हिंदी वाले देख लो, हिंदी वाले देख लो, वरना कहते हैं हमारे ऊपर जुल्म हो रही है। कॉर्निया का क्या काम होता है? कॉर्निया इससे प्रकाश हमारी आँखों में अंदर प्रवेश करती है, ठीक है। हमारी लाइट हमारी आँखों में कहाँ से होकर के जाती है? कॉर्निया से होकर के जाती है। परितारिका आइरिस का क्या काम होता है? आइरिस जो है नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को देखते नहीं हो, जब लाइट पहुँच जाती है आगे तो आँखें तुम अपने मन से बंद कर देते हो। पुतली का क्या काम होता है? प्यूपिल का क्या काम होता है? तो ये जो है क्या करती है, इससे प्रकाश जो है हमारे नेत्र में प्रवेश करता है। दृष्टि पटल क्या करती है? दृष्टि पटल प्रतिबिंब के लिए स्क्रीन का कार्य करती है और मसलरी सेल्स जो पीछे होती हैं ये लेंस की सही स्थिति को रखता है कि कौन सा कहाँ पर है। गजेंद्र तुमको कितनी स्पीड में चाहिए भाई, तुम्हें कितनी स्पीड में करवा दे, क्या चाहते हो प्रश्न ही ना पढ़े हम, ठीक है, फिर रिवीजन कैसे करोगे? चलो अच्छा, यहाँ से अब आपकी हम बता देते हैं, अब आपकी फिजिक्स स्टार्ट हो रही है और पूरा डिटेल में। इसके पहले हम आपको बता देते हैं, इसके पहले सैटरडे को एक मैराथन हुई थी, वो पार्ट वन था बायो का, वो कर लेना और ये कर लिया, आपकी पूरी बायो खत्म। यहाँ से हम फिजिक्स स्टार्ट कर रहे हैं और ये पूरी की पूरी सीरीज अगर आप हो जाती है डेढ़ घंटे दो घंटे जितना भी है तो आपका पूरा फिजिक्स खत्म। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? ठीक है, तो चलो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा प्रश्न लाइट चैप्टर से होगा। आप जानते हो कि लाइट हमारे चैप्टर जो है एग्जाम के लिए, किसी भी एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न देखेंगे, समीर एक प्रदर्शनी में जाता है, वह दर्पण घर में प्रवेश करता है और विविध प्रकार के दर्पण देखता है, अवलोकन करता है कि अलग-अलग दर्पणों में उसका प्रतिबिंब, भाई अलग-अलग शीशे में अलग-अलग उसको दिखाई देगा। विभिन्न दर्पणों में उसके प्रतिबिंब की विशेषताएँ क्या हैं? ए दर्पण में सीधा प्रतिबिंब दिखता है और समान आकार का दिखता है, erect and same size. B वाले दर्पण में सीधा लेकिन छोटे आकार का डिमिनिश्ड इमेज दिखती है। सी वाले में उल्टा उल्टा दिखता है और लेकिन छोटे आकार का दिखता है, इन्वर्टेड एंड डिमिनिश्ड, उल्टा दिखता है एंड बड़े आकार का दिखता है, ठीक है, डिमिनिश्ड और इन्वर्टेड एंड मैग्नीफाइड। थोड़ा सा इसको हिंदी हिंदी में ही कर दो क्योंकि ये वाला ना हिंदी में ही इसका इंग्लिश ना डिलीट हो गया था। ये वाला हिंदी में ही थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, बाकी तुम्हारा हो जाएगा। आप जानते हो सीधा और समान आकार का प्रतिबिंब किसमें दिखता है? तो ये दिखता है हमें प्लेन मिरर में।
किसमें दिखता है? प्लेन मिरर में। सीधा और लघु आकार का इमेज छोटा किसमें बनता है? आभासी सीधा वस्तु से छोटा किसमें बनता है? ये बनता है हमारे उत्तल दर्पण में। किसमें बनता है? उत्तल दर्पण में। उल्टा और छोटे आकार का आभासी सीधा, तो ये किसमें बनता है? ये बनता है हमारे अवतल दर्पण में। किसमें बनता है? अवतल दर्पण में। उल्टा और बड़े आकार का किसमें बनता है? तो बड़ा छोटा हर एक प्रकार का अवतल दर्पण में ही बनता है। किसमें बनता है? अवतल दर्पण। मैंने बता दिया English, convex mirror, concave mirror और ये भी आपका कॉनकेव मिरर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला आंसर। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? समझ में आया ये वाला क्वेश्चन कि नहीं समझ में? चलो पोल तो दिए ही नहीं थे। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, सेकंड क्वेश्चन, फिजिक्स का सेकंड क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। संजना के पास तीन चुंबक है ए बी सी, जिनके ध्रुव क्रमशः A one, A two, B one, B two, C one, C two है। चुंबकों को यहाँ से एक क्वेश्चन फिक्स है कि मैग्नेट से एक प्रश्न आपका हर हाल में आएगा। समीप लाने पर उसने निम्न प्रेक्षण किया, ठीक है, एक ए वन ए टू है, एक बी वन बी टू है और एक सी वन सी टू है, एक सी वन सी टू है। इतने हैं, जानते हो कि नहीं जानते हो? A one repulses B one, मतलब कहीं ना कहीं ए वन का और बी वन का सेम पोल है। A one repulses C two, A one और सी टू का सेम पोल है, तभी तो रिपल्स कर रहा है। फिर कह रहा है C one is north pole. अब उसने आंसर कर दिया कि सी वन का नॉर्थ पोल है। अब तुम बताओ, तुम्हारे पास तो दिमाग है ही, है ना। सी वन का नॉर्थ पोल है तो सी टू का कौन सा पोल होगा? साउथ पोल होगा। जब सी टू का साउथ पोल है तो इधर ए वन का भी साउथ पोल होगा। ए वन का साउथ पोल है तो बी वन का भी साउथ पोल होगा। और जब ए वन का साउथ पोल है, ए टू का नॉर्थ पोल और बी टू का भी नॉर्थ पोल होगा। बताएंगे कौन सा वाला ऑप्शन सही है? B two is north pole and A two is south pole, बिल्कुल गलत, ए टू का नॉर्थ पोल है। B one is north pole, गलत, बी वन का साउथ पोल है। B one and A one north pole, B one and A one north pole गलत, क्योंकि इनका साउथ पोल है। करेक्ट आंसर हमारा कौन सा हो जाता है? डी वाला आंसर, डी वाला। वीरा, वीरा, ज्योति, निवेदिता, अमित, प्रिंसी सब गलत बता रहे हो। काहे तुम सी बता रहे हो? सी कहाँ से बता रहे हो भाई? डी आंसर सही है। कौन सा? बी वन और ए वन, बी वन और ए वन, इनका कौन सा दक्षिणी ध्रुव है? साउथ पोल है, है ना। ध्यान से करो नहीं तो गलत हो जाएगा। दो मिनट लगता है गलत होने में और सीखने में पूरा समय। सोचो साल भर सीखते हो, एग्जाम में एक मिनट में गलत कर देते हो, है ना। तो सीखने में टाइम ज्यादा लगता है, गलत गलत करने में समय ज्यादा नहीं लगता, इसलिए ध्यान से लगाओ। यह देखा जाता है कि जब बिजली के बल्ब में, ध्यान से सुनना वरना करंट लगेगा तुम्हें इस क्वेश्चन में, ठीक है। बिजली के बल्ब में विद्युत धारा गुजरती है, ये एक बिजली का बल्ब है, इसमें करंट जा रही है, तब उसका तंतु गर्म होता है। भाई जैसे मान लो किसी भी चीज को तुम करोगे तो इसका तंतु गर्म हो जाएगा, लेकिन विद्युत धारा को ले जाने वाली तार, ये तार नहीं चमकती है। विद्युत धारा को ले जाने वाली तार नहीं चमकती है। निम्न में से इसका कौन सा कारण हो सकता है? भाई तार क्यों नहीं चमकता है विद्युत धारा को ले जाने वाला? बताएंगे। तार की प्रतिरोधकता तंतु से अधिक होती है, फिलामेंट से अधिक होती है। तार की प्रतिरोधकता तंतु से कम होती है, इसलिए नहीं चमकता है। तंतु प्रदीप्तिशील हो पदार्थ का बना है इसलिए, लेकिन तार नहीं बना हुआ है। Wire has a higher melting point than filament. देखेंगे कौन कौन है क्लास का बुद्धिमान, कौन कौन है बुद्धिमान प्राणी, ठीक है। जैसे मान लो किसी भी चीज में करंट गुजरती है, विद्युत धारा गुजरती है, ये जान रहे हो ना क्या है? रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस है ये। रेजिस्टेंस का क्या काम होता है? रेजिस्टेंस का क्या काम होता है? रुकावट, एक तरीके का फोर्स लगाएगा जो कि करंट को फ्लो होने से अपोज करता है, रोकता है। क्यों नहीं चलेगा यहाँ पर तार, क्यों नहीं चमकता है? रीजन है कि जो वायर होती है उसका रेजिस्टेंस कम होता है फिलामेंट के कंपैरिजन में। बिल्कुल सही साक्षी, जेके ब्लॉग, अनुराधा, और कौन कौन बता रहा है? और बी वाले आकांक्षा, ज्योति, बहुत बढ़िया। बी वाले पोल तो है ही नहीं, चलो ठीक है। Wire has lesser resistance than the filament, इसी वजह से वो नहीं चमकती है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 14 लिख के रख लो, साउंड से भी एक क्वेश्चन 100% आएगा आपके एग्जाम में। ध्वनि के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ध्वनि के संबंध में कौन सा सही नहीं है? किसी वायलिन और बांसुरी को एक साथ बजाने पर ध्वनि एक समान चाल से चल चलती है, ठीक है, ठीक है कि नहीं ठीक है? समान तीव्रता की दो ध्वनि तरंगों की एक समान उच्चता होती है, एक समान जो है लाउडनेस होती है। गर्म वायु में ध्वनि की गति कमरे के तापमान पर उसकी गति की अपेक्षा अधिक होगी, या फिर ध्वनि की गति मध्यम के घनत्व से प्रभावित होती है। देखेंगे कौन कौन इसका आंसर तो गलत लगाना ही नहीं है, क्योंकि बिल्कुल दिमाग ही नहीं लगाना है, बिल्कुल दिमाग लगाना ही नहीं है इस क्वेश्चन में। ध्वनि के संबंध में वायलिन और बांसुरी को जब एक साथ बजाते हैं, भाई जब तुम बजा रहे हो, एक साथ बजा रहे हो, तो ध्वनि एक समान चाल से चलेगी ना। अब भाई वो अपनी स्पीड से चलेगी, वो अपनी स्पीड से चलेगी, लेकिन मतलब आवाज उनकी अपनी अपनी स्पीड से जाएगी, चलेंगी तो एक समान ही स्पीड से ना, ठीक है। तो ये भी ठीक निकल गया। समान तीव्रता की दो ध्वनि तरंगे, मतलब two sound wave have same intensity, Will always have equal loudness. अगर इंटेंसिटी सेम है, अगर फ्रीक्वेंसी सेम है, क्या लाउडनेस सेम होगी? बताएंगे एक बार जल्दी से कमेंट करके बताएंगे, क्या लाउडनेस सेम होगी? लाउडनेस आप सभी जानते हो किस पर डिपेंड करता है, एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करता है। किस पर डिपेंड करता है? एम्पलीट्यूड पर। मतलब अगर लाउडनेस ज्यादा होगी तो वो मैग्नीट्यूड में एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा। ठीक है, यहाँ पर क्या दे रहा है, यहाँ पर दे रहा है इंटेंसिटी। इंटेंसिटी नहीं ज्यादा होगी, बिल्कुल सही पूजा तिवारी। ये जो है, ये जो है हमारा जो प्रबलता होती है वो आयाम पर निर्भर करती है, एम्पलीट्यूड पर निर्भर करती है, फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड नहीं करती, इसीलिए बी वाला ऑप्शन सही नहीं है। ठीक है, बी वाला ऑप्शन चलेंगे। सिक्सटी परसेंट देख रहे हो, ऐसे करके गलत कराओगे फिर तुम सोचोगे पता नहीं क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया था। ये कुछ देखेंगे क्या होता है, क्या होती है हमारी एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड अगर आपसे पूछा जाए आयाम क्या होता है तो बता सकते हो कि जब ध्वनि तरंग कितनी ऊंचाई से, ये होता है कितनी तेजी से तुमने बोला, मतलब आवाज का मंद या फिर धीमा होना। ठीक है, ये जो होती है मैक्सिमम, इसको ही कहा जाता है लाउडनेस, इसको ही कहते हैं लाउडनेस। तो लाउडनेस एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करती है, ये होता है हमारा आयाम। अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं फ्रीक्वेंसी की, तो एक सेकंड में, एक सेकंड में कितना दोलन चल रहा है, कितने चक्कर लगा रहा है, उसे ही हम कहते हैं फ्रीक्वेंसी। और जो पिच होती है, पिच किस पर डिपेंड करती है? पिच डिपेंड करती है फ्रीक्वेंसी पर, आवृत्ति पर निर्भर करती है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। मान लिया जाए कि प्रत्येक केस में प्रयुक्त सेल और बल्ब एक समान है, तो निम्न में से किस तरल श्रेणी क्रम परिपथ में बल्ब अधिक उद्दीप्त होगा? बल्ब बहुत तेजी से कब जलता है? जल्दी से बताएंगे। बल्ब बहुत तेजी से कब जलेगा? जितने बच्चे हैं सभी बच्चे आंसर करते रहेंगे। और तुम्हारी आज सैटरडे है ना, सैटरडे है कि नहीं है? आज पूरे के पूरे क्वेश्चन सॉल्व करो, कल संडे या रिवाइज करना बड़ी आराम से बैठ करके। ठीक है, क्या होगा, कब तेजी से जलेगा? आपको भी पता है, जब दो सेल, दो सेल ले लो और एक बल्ब ले लो, तो ये बल्ब बहुत तेजी से जलेगा। ठीक है, एक बल्ब और दो सेल जब लगाते हो तो ये बहुत तेजी से लाइट देते हैं। बी वाला आंसर बिल्कुल सही होगा, ठीक है? बी वाला आंसर बिल्कुल सही है 98 परसेंट वही कह रहा था। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ये देखो ये देखो, ये तो एक सेल हो गया, इसी तरीके से दो सेल लगाए जाएँगे तो इस तरीके से करंट फ्लो होती रहेगी और हमारा बल्ब जलता रहेगा। अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, छड़ चुंबक, एक बार मैग्नेट कैसा होता है? एक ऐसा होता है, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल। लोहे के बुरादे के समीप लाई जाती है तो लोहे का बुरादा उसके अधिकांशतः किस भाग पर चिपकता है? लोहे का बुरादा, मान लेते हैं एक बड़ा सा बॉक्स है जिसमें कि लोहे का बुरादा भरा हुआ है, मान लेते हैं इस पर लोहे का बुरादा भरा हुआ है, लोहे का बुरादा कहाँ पर चिपकेगा? उसके अधिकांशतः मध्य भाग में, केवल मध्य में, सभी जगह में समान रूप में, या फिर अधिकांशतः दोनों किनारों पर। कहाँ पर जाकर के चिपकेगा? जल्दी से बताएँगे, कहाँ पर जाकर के चिपकेगा? तो आपको पता है किसी भी मैग्नेट में उसका चुंबकत्व उसके किनारों पर, उसके सिरों पर ज्यादा होता है, तो यहाँ पर लोहे का बुरादा उसके किनारों पर जो है ज्यादा दिखाई देगा। डी वाला आंसर आपका सही है, डी वाला आंसर आपका सही है, 98%। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया तरीके से आप सभी आंसर कर रहे हो। आगे चलेंगे अगले प्रश्न पर। एक छाया से भी, मतलब एक शैडो फॉर्मेशन से भी क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में। छाया निर्माण के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? एसी नहीं चलाई हूं। कौन सा कथन सही नहीं है? पीली बिंब काली छाया उत्पन्न करता है, छाया केवल अपारदर्शी बिंबों द्वारा उत्पन्न की जाती है, छाया की लंबाई सर्वदा बिंब की लंबाई के समान होती है, या फिर छाया का आकार प्रकाश के स्रोत तथा बिंब के बीच की दूरी पर निर्भर करता है। बताएँगे क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 17, 17 नंबर क्वेश्चन नंबर, आपको छाया के बारे में, छाया कब निर्माण होती है? छाया जैसे मान लो एक ये बिंदु स्रोत है, यहाँ पर कोई वस्तु रख दी जाती है, सॉलिड, सॉलिड कोई वस्तु रखी दी जाती है, तो इसके ऊपर से लाइट जाएगा और यहाँ पर शैडो फॉर्मेशन, स्क्रीन में शैडो फॉर्मेशन होगी। तो आपको पता है पीला बिंब काली छाया उत्पन्न करता है, बिल्कुल सही है। छाया केवल अपारदर्शी बिंबों द्वारा ही उत्पन्न की जा सकती है, बिल्कुल सही है। छाया का आकार प्रकाश के स्रोत और बिंबों के बीच की दूरी पर निर्भर करता है, यह भी सही है। लेकिन क्या इनकी लंबाई भी समान होती है? छाया की लंबाई बिंब की लंबाई के समान होती है, ये गलत हो जाएगा आपका, क्योंकि गलत वाला स्टेटमेंट आपसे पूछा था ना, गलत वाला स्टेटमेंट आपसे पूछा था, तो सी वाला आंसर सही होगा। इकतीस प्रतिशत बच्चे आंसर सही कर रहे हैं, ठीक है, इकतीस प्रतिशत। आगे बढ़ते हैं, एक अच्छा सा जबरदस्त क्वेश्चन यहाँ पर, यहाँ से भी एक प्रश्न पूछा जाता है आपके एग्जाम में, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगा आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर एटीन, द्रव ए बी तथा सी जल में अपमिश्रणीय है।
ए बी सी जल में घुलते नहीं है, जिनके द्रव्यमान तथा आयतन दिए गए हैं एक टेबल में बना करके। मतलब एक लिक्विड ए है जिसका मास 5.4 ग्राम है, आयतन 5 सेंटीमीटर क्यूब है, ठीक है। बी लिक्विड है, द्रव्यमान 4.6 ग्राम है, आयतन 50 सेंटीमीटर क्यूब है, ठीक है। सी लिक्विड है, वो 130 ग्राम द्रव्यमान है, 100 सेंटीमीटर क्यूब इसका आयतन है। बताएँगे अगर जल का घनत्व एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, अगर तुमने ये लाइन नहीं पढ़ी एग्जाम हॉल में तो तुम ये क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं कर पाओगे। तुम सोचो कि कुछ तो दिया नहीं, हम करें क्या इनका, ठीक है। कौन सा कथन सही लिखा है? जिसकी डेंसिटी कम होगी, जिस लिक्विड की डेंसिटी कम होगी, इसका मतलब वो तैरेगा। वो मई अगर जल के घनत्व से जिसकी डेंसिटी कम होगी वो तैरेगी, जल की डेंसिटी से जिसका ज्यादा हो जाएगा वो डूब जाएगा, वो डूब जाएगा। क्या निकाले हो अब, क्या जानते हो? डेंसिटी इज इक्वल्स टू क्या होता है? Density is equals to mass upon में वॉल्यूम, मास अपॉन में वॉल्यूम। अब भाई फटाफट से सॉल्व करो, 5.4 बाई 5 कहीं ना कहीं 1.00 समथिंग आएगा कुछ, 4.6 बाई 50 तो कहीं ना कहीं 0.0 समथिंग कुछ आएगा, 130 बटे में 100 कहीं ना कहीं 1.3 आएगा। और अगर एक से कंपेयर किया जाए तो एक से ए भी ज्यादा है, एक से लिक्विड सी का डेंसिटी भी ज्यादा है, बी का कम है तो बी वाला डूब जाएगा, डूब जाए मतलब बी वाला जल पर तैरेगा, ठीक है, बी वाला जल पर तैरेगा। करेक्ट आंसर कौन सा वाला हो जाएगा? डी वाला। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? डी वाला। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न, अगला क्या कहता है? किसी हल्की और भारी वस्तु की गतिज ऊर्जा एक बराबर है, उनके वेग के संबंध में कौन सा कथन सही लिखा गया है? वेलोसिटी के बारे में, वेग के बारे में कौन सा सही लिखा गया है? अच्छा एक चीज आप ये जानते हो, आप ये चीज जानते हो ना, अगर कोई भारी, कोई घर पर ही देख लो, एक भारी लड़की देख लो, एक हल्की लड़की को देख लो, हल्की वाली बहुत तेजी से भाग के चली जाएगी, भारी वाले को उठने में ही टाइम लग जाता है, तो किसकी गतिज ऊर्जा ज्यादा होगी? ठीक है, तो वैसे ही कंपैरिजन उनका किसकी वेलोसिटी ज्यादा होगी वही कंपेयर करना है आप सभी लोगों को, ठीक है। तो चलिए इसमें बताएँगे जल्दी से, इस पे बताएँगे जल्दी से। भारी वस्तु का वेग हल्की वस्तु के वेग से अधिक है, दोनों का एक समान वेग है, भारी वस्तु का वेग हल्की वस्तु के वेग से कम है, या वेग की तुलना ही नहीं की जा सकती, वेग की तुलना ही नहीं की जा सकती।
हम चाय पिलाने के लिए आपको आए हैं, बोल दो आप।
मैम आपके लिए आए हैं हम चाय पिलाने।
अरे सर ये क्या है?
मैम आप
कोई बात नहीं, हम चले जाएँगे एक मिनट।
क्या ज़बरदस्त क्लास ले रहे हैं मैम, बहुत ही ज़बरदस्त सेशन। और मैम यहाँ पर पूरे पीडब्ल्यू के teaching Wallah टीम आप सबके लिए जुड़ी है यहाँ पर। साथियों मैम इतनी मेहनत करती हैं तो आज हम मैम को चाय पिलाने आए हैं। हम सभी साथी यहाँ पर शरद सर, दीपक सर और प्रकाश सर और प्रशांत सर हैं।
जी।
और मैम थोड़ा चाय पीजिए और यहाँ पर थोड़ी सी एनर्जी भी लीजिए।
लीजिए मैम।
Thank you thank you so much sir.
और
Ma'am का गला भी ठीक हो जाएगा सर। वैसे तो
हाँ, क्योंकि बोलना पड़ता है सर इतना ज़्यादा तो ज़रूरी है।
बहुत ज़्यादा हाँ जी तो
और मेरी तरह शायद मैम भी, मैम की रगों में भी चाय दौड़ती है और थोड़ी चाय पीती है मैम।
यस जी तो यहाँ पे इसलिए भी हम आए कि आज सभी लोगों को पता है कि आज 29 जुलाई है आज और 29 जुलाई 2020 को नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बनी थी। आज तीसरी सालगिरह है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की।
बहुत बढ़िया।
तो सारिका मैम को यहाँ पे हम इस सालगिरह पे चाय लेकर के आए हुए हैं और आप सभी लोगों के लिए भी थोड़ी सी एनर्जी लीजिए। और Science और मैथमेटिक्स का जो कॉम्बिनेशन है, यहाँ पे दीपक सर को भी हमने स्पेशली लाया, बुलाया इनको कि सर चलिए आज क्लास में और बताइए जो मैथ्स का क्या स्ट्रेटजी है सर।
चलेगा सभी को सभी को सबसे पहले राधे राधे।
चाय पी लीजिए मैम आप थोड़ा।
आ, साथियों आज काफ़ी सारी बात करेंगे आप लोगों से। अभी तीन से पाँच शाम को मैथ्स की मैराथन क्लास भी है तो उसमें आप लोग सभी लोग आइएगा। जुड़ते हैं उसमें उसमें आप लोगों को बताना है कि कम समय में अच्छी तैयारी कैसे करें तो वो सारी बातें आपको क्लास में बताएँगे और आप लोगों की प्रॉपर वे में लगातार एक अगस्त से क्लासेस भी स्टार्ट होने जा रही हैं।
और ये खाली कप नहीं है, ये वास्तविकता में चाय है मैम,
तो
ये चाय है इसके अंदर।
एक बार आप पी के बता सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सब इस चीज़ सबको thank you so much sir, आप मतलब मेरे लिए बहुत करते हैं सर।
देखिए। ji.
और
मैम आप थक गए थे इसलिए हम लोग सोचे कि मैम को चाय दे आते हैं।
बिल्कुल हम लोग यही सोचे थे कि मैम के लिए चाय ले जाते हैं मैम थोड़ा।
अभी बच्चों के सर एग्ज़ाम ज़रूरी है
यस यस
बिल्कुल बिल्कुल
तो इसलिए आप लोग के लिए
अब आप इस आप इस
सर
चाय से
चाय को पिए पियेंगे इसमें काफ़ी सारा हम लोगों ने प्यार डाल रखा है।
जी जी।
बिल्कुल सर।
ठीक है तो वैसे भी आप
और भी ज़्यादा एनर्जी के साथ में क्लास जाएगी सर।
नहीं सुरीली आवाज़ भी आएगी मैम
करेक्ट करेक्ट सुरीली आवाज़।
अच्छा
तो ये भी रहेगा मैम।
बिल्कुल।
तो साथियों सभी लोग जुड़े रहिएगा हम लोग मिलेंगे तीन से पाँच बजे की मैराथन क्लास में।
चलिए तो हम ज़्यादा परेशान नहीं करेंगे। जी।
तो उसमें ढेर सारी बात करेंगे आगे क्या प्लानिंग होनी चाहिए सब कुछ। अभी के लिए तो इतना ही फिर मिलते हैं।
इतना ही।
चाय पी लो फ्रेंड्स।
फिर मिलते हैं। लीजिए मैम।
बिल्कुल बिल्कुल सभी के लिए चाहे बिल्कुल।
भाई मैं भी आ गया हूँ। हेलो।
आ जाइए सर आप।
शरद सर भी है हमारे साथ में और शरद सर भी कुछ कहेंगे।
जी जी।
कुछ आप सभी टीचर जो है आप सभी के लिए मैराथन प्लान कर रहे हैं तो वही चीजें हम आपको बताने आए ताकि आप पढ़ते रहो दिन भर।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
बिल्कुल बिल्कुल। सर का मैम आप कंटिन्यू करिए, मेरी भी मैराथन लगी हुई है सात बजे से, तो इंग्लिश के लिए मैराथन के लिए जुड़ना मत भूलिएगा शाम को सात बजे।
जी शरद सर वो तो ठीक है, लेकिन ये आप क्या पी रहे हैं?
बहुत बढ़िया बढ़िया।
सर ये कोई गलत बात नहीं है, <laughs>
सर ये बिना
एक बार दिखाइए जरा, सामने आइए।
ये कुछ गलत ये ग्रीन ये ग्रीन टी है, ये ग्रीन टी है हरा, तो ये और कुछ नहीं है, आप गलत मत समझिएगा, ये
हम साथियों ये ये ग्रीन टी है। हाँ हाँ
लेकिन सर ये सर ऐसा लगता क्यों नहीं देखते
पूरी ग्रीन टी है भाई। ऐसा सर लग रहा है, बट ये ऐसा देखिए ना, इसमें ये लिखा हुआ है।
पता है हम हमें कुछ और ही कुछ लग रहा है सर।
नहीं सर, और कुछ नहीं है।
ये मुंजाल पर्वत पे पाया जाने वाला चीज़ है। <laughs> चलिए भाई बहुत बढ़िया।
ठीक है।
ठीक है मैम,
तो
Okay thank you thank
हम आपकी ज़्यादा लेते हैं।
ये मिलते हैं।
you so much sir.
Okay friends okay ma'am
Okay
ये एमपी के बच्चों
okay आप कंटिन्यू करिए।
continue करते रहिए, बाकी अभी सभी टीचर्स के द्वारा आपको मिलता रहेगा।
सर एक कुछ मोटिवेटिंग आपका हो जाए एमपी के बच्चों के लिए।
हाँ सर बिल्कुल।
बच्चों के लिए जी जी।
एक मुझे कविता याद आ गई है इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के सालगिरह पे कि चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊँ, चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं, मुझे फेंक देना बनमाली उस पथ पर जिस पथ पर मातृभूमि को शीश चढ़ाने जाए वीर अनेक।
जाए।
तो ये जो है हमारी अभिलाषा है कि हम जो है अपने मातृभूमि के लिए न्यौछावर कर दें आपको लिए।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
हम्म।
चलो फिर बच्चों आग लगा दो इस क्लास में, धमाकेदार।
बिल्कुल बिल्कुल, सभी पढ़ते रहेंगे, लगातार पढ़ते रहेंगे और ऐसे हमारी सभी टीम जो है मोटिवेट करती रहती है हम टीचर्स को, और आप सभी मोटिवेट करते रहते हैं हम सभी टीचर्स को, जिससे कि क्लास जो है ना दो घंटे की, तीन घंटे की या हम लोगों की पाँच पाँच छः छः घंटे की भी क्लास हो जाती है, पता ही नहीं चलता है। तो इसी के साथ में आगे कंटिन्यू करते मेरी चाय तो ठंडी हो जाएगी। <laughs> तो जल्दी से फटाफट से जुड़ जाएंगे और इसे कंटिन्यू करते रहेंगे। और सभी बच्चे जो है मतलब तुम लोग तो घर पे बैठे रहते हो ना, खाते पीते रहा करो। अब ये बोलोगे मैडम अकेले अकेले चाय पी ली है ना। तो स्टार्ट किया जाए, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे, स्टार्ट किया जाए। चलो अच्छा, बिल्कुल सर आप लोगों को भी चाय पिलाएंगे। चलो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, आगे कंटिन्यू करते हैं। बिल्कुल हाँ, हम चाय पीते रहेंगे, बीच बीच में चाय पीते रहेंगे और सच में बहुत टेस्ट की चाय बनी है। चलो अच्छा, इसको देखो, हल्की और भारी वस्तु की बात कर रहे थे, गतिज ऊर्जा एक बराबर है उनके वेग के संबंध में कौन सा कथन सत्य लिखा गया है? भारी वस्तु का वेग हल्की वस्तु के वेग से अधिक है, दोनों का एक समान वेग है, भारी वस्तु का वेग हल्की वस्तु के वेग से कम है, वेग की तुलना ही नहीं की जा सकती। जल्दी से पहले चाय पी ले लो <laughs> भाई, ठीक है, जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। आप जानते हो भारी वस्तु का वेग हल्की वस्तु के वेग से अधिक होता है या कम होता है? जल्दी से बताएंगे क्या हो जाएगा। Question number 19, correct answer C, बिल्कुल सही। हल्की वस्तु, भारी वस्तु का वेग हल्की वस्तु के वेग से क्या होता है? कम होता है। सी वाला आंसर आपका सही है। बिल्कुल हम चाय पीते रहेंगे, आप सब आंसर करते रहो बीच बीच में। क्वेश्चन नंबर 20, निम्न में से कौन सा पदार्थ फ्यूज का तार बनाने के लिए सबसे उपयुक्त है? आप जानते हो फ्यूज वायर, फ्यूज तार की बात करते हैं, ये बना हुआ होता है सीटी। ट्रिक है ये, सीटी कुछ नहीं है, ट्रिक है किससे? फ्यूज तार सीसा और टिन से मिलकर के बना हुआ होता है। फ्यूज तार सीसा और टिन से मिलकर के बना हुआ होता है। अब आपको बतानी है भाई फ्यूज तार क्या होता है? एक तरीके का सेफ्टी डिवाइस होता है, है ना। हमारे इंस्ट्रूमेंट को, टीवी, एसी, फ्रिज, इनको बचाता है कब जब कभी बहुत ज्यादा लाइट आ जाती है, बल्ब वगैरह को भी। तो बताना है इसकी विशेषता क्या होती है, इसका मेल्टिंग पॉइंट कैसा होता है और इसका रेजिस्टिविटी, प्रतिरोधकता कैसी होती है। एक्स की आ, मतलब हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है रेजिस्टिविटी लो होती है। हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है रेजिस्टिविटी हाई होती है। High melting low melting point high resistivity या फिर low melting point low resistivity. जल्दी से बताएँगे पोल कहाँ चले गए हैं और इस पर जो है आंसर करेंगे क्या हो जाएगा, जल्दी से बताएँगे, जल्दी से बताएँगे question number twenty correct answer क्या हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं फ्यूज तार कि किसका बना हुआ होता है, फ्यूज तार वही तो अच्छा होगा जिसकी मेल्टिंग पॉइंट बहुत लो होती है और रेजिस्टिविटी रोकने की क्षमता बहुत ज्यादा होती है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला आंसर, मतलब जेड फ्यूज वायर होगा, फ्यूज तार है जिसकी की मेल्टिंग पॉइंट बहुत लो होती है लेकिन रेजिस्टिविटी बहुत हाई होती है। 89% आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन 21, क्वेश्चन नंबर 21 पर चलेंगे। किसी शिक्षक ने विद्यार्थियों से एक चुंबक को विचुंबकीय करने की विधि का सुझाव देने के लिए क्या कहा? चुंबक को कई बार जमीन पर गिराओ, चुंबक के दो टुकड़े कर दो, चुंबक को गर्म करो, चुंबक को जग जल में फेंको, चुंबक को हथौड़े से पीटो। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? बिल्कुल, तो आप सभी चाय पीते रहो, चाय मेरी खत्म भी हो गई, ठीक है, चाय पी चु-, पी चुके, बहुत मेरी स्पीड तेज है, खाने पीने में तो मेरी चाय खत्म हो गई है। चलो अच्छा इसे बताओ जल्दी से, ठीक है, जल्दी से बताएँगे क्या हो जाएगा। और चुंबक को विचुंबकित करना है, है ना, मतलब उसका चुंबकत्व खत्म करना है। तो चुंबकत्व खत्म करने के लिए अगर आप उसको जमीन पर गिराओगे तो भी उसका चुंबकत्व खत्म हो जाएगा। चुंबक के दो टुकड़े कर दोगे तो भी दो टुकड़े करने से उसका चुंबकत्व नहीं खत्म हो जाता, वो दो नए चुंबक आपके तैयार हो जाते। चुंबक को गर्म करने पर जो है उसका चुंबकत्व खत्म हो जाता है, गर्म करने पर। इसके अलावा चुंबक को जल में फेंको, इससे भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन अगर आप इसको हथौड़े से पीटते हो, हथौड़े से पीटते हो तो भी इसका चुंबकत्व खत्म हो जाता है। कौन सा हो जाएगा? ए वाला, सी वाला और ई वाला। ए सी ई, सी वाला ऑप्शन आपका सही है, ठीक है, ए सी ई, ए सी वाला ऑप्शन आपका सही है। देखते हैं कितने लोगों ने लगा, ओ दिया ही नहीं इसको, चलो कोई बात नहीं। आगे देखेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। ये सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए लाए गए हैं। किसी उच्च अपवर्तनांक, मतलब एक ऐसा, एक ऐसा पदार्थ जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज्यादा है, उच्च अपवर्तनांक के द्रव मध्य, द्रव माध्यम में, मतलब एक लिक्विड है जिसका अपवर्तनांक बहुत ज्यादा है, उसमें अगर डुबोया जाता है तो उत्तल लेंस किसकी भांति व्यवहार करने लगेगा?
अगर उत्तल लेंस को किसी एक ऐसे लिक्विड जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज़्यादा है, उसमें डुबोया जाता है तो वो किसकी तरह व्यवहार करने लगेगा? अपसारी lens, plane mirror, concave mirror या फिर डाइवर्जेंट लेंस, किसकी तरह व्यवहार करने लगेगा? जल्दी से आंसर करेंगे भाई, सबको बता दो ना, क्लास आपकी चल रही है। देखो रिकॉर्डिंग देखते हो, बीच बीच में ऐड आने लगता है तो तुम कहीं और ही भाग जाते हो। लाइव में ऐड वगैरह आने का कोई झंझट ही नहीं है, डायरेक्ट आप अपनी चीजें पूछ सकते हो। तो सभी बच्चे जुड़े रहो हमारे साथ में। उत्तल लेंस को ध्यान रखिएगा, किसी कोई भी द्रव जिसका अपवर्तनांक बहुत ज्यादा है उसमें अगर हम उत्तल लेंस को डुबोते हैं तो वो अपसारी लेंस, और आप जानते हो अपसारी लेंस किसको कहते हैं? अपसारी लेंस कहा जाता है अब अवतल लेंस को, अपसारी लेंस कहा जाता है अवतल लेंस को। ये देखो क्यों, क्योंकि इसमें जो रेज आती है अपनी जगह से बाहर चली जाती हैं, ठीक है। तो उत्तल लेंस को जब हम उच्च अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबोते हैं तो वह अपसारी लेंस की तरह व्यवहार करने लगता है। अपसारी लेंस को किसको कहा जाता है? तो ये कहते हैं अवतल लेंस को। आपको पता है उत्तल दर्पण, देखना एक बार से यहाँ पर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं तो इसको हम यहाँ पर कवर करना चाहेंगे। उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण किसको क्या कहा जाता है, यहाँ देखेंगे। उत्तल दर्पण मतलब कॉन्वेक्स मिरर, ये किस तरीके से होता है? इसमें जो है अंदर की तरफ कोटिंग होती है, बाहर से रिफ्लेक्शन होता है। अंदर से कोटिंग होती है, बाहर से रिफ्लेक्शन होता है। साथ ही साथ ये किरणों को एक जगह पर, एक जगह पर लेकर के आती है, इसीलिए उत्तल दर्पण को हम अपसारी दर्पण भी कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, उत्तल दर्पण को अपसारी दर्पण भी इसको हम लोग कहते हैं। ये पूछा जाता है, मतलब डाइवर्जिंग मिरर, मतलब क्या कह देते हैं, डाइवर्जिंग मिरर कह दिया जाता है। इसके अलावा हम अवतल दर्पण की बात करेंगे। अवतल दर्पण में क्या होता है, बाहर की तरफ कोटिंग होती है, अंदर से रिफ्लेक्शन होता है, अंदर से रिफ्लेक्शन होता है। इसमें जो है प्रकाश किरणें एक जगह से निकलती हैं, फैलती हैं। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? इसमें जो है प्रकाश किरणें क्या होती हैं, एक मिनट हमने उल्टा बोल दिया, ठीक है। इसमें क्या होता है, अपनी जगह से प्रकाश किरणें ना एक बिंदु से फैलती हैं, तभी इसको आप मतलब बोल कुछ और रहे थे, बना कुछ और दिए, अपसारी कहते हैं। और इसमें क्या होता है, एक ही बिंदु पर प्रकाश किरणें आती हैं, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, अभिसारी, अभिसारी दर्पण कहते हैं, मतलब कन्वर्जिंग, कन्वर्जिंग मिरर।
क्या कह देते हैं? कन्वर्जिंग मिरर कहते हैं इसको, आप ध्यान दीजिएगा वरना आप कंफ्यूज हो जाओगे। अपसारी मतलब जानते हो ना, फैल रहा हो, अपसारी मतलब फैल रहा हो, अभिसारी मतलब एक जगह पर मिल रहा हो। ये है वो मैंने शायद फ्लो फ्लो में उल्टा बना दिया, बाकी बोल तो हम सही रहते। ठीक है, कॉन्वेक्स मिरर उत्तल दर्पण और ये कॉन्केव मिरर, ये आपका क्या हो जाएगा? ये आपका कॉन्केव मिरर हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, समझ गए कि नहीं समझ गए? अब इसी के बाद हम लेंस के बारे में बताते हैं। हाँ हाँ, कन्वर्जेंट हो गया, कन्वर्जिंग मिरर, और ये आपका डाइवर्जिंग मिरर। आगे हम देखते हैं उत्तल लेंस के बारे में। उत्तल लेंस के बारे में देखेंगे, कॉन्वेक्स लेंस के बारे में देखेंगे। ये क्या होता है? उत्तल लेंस के बारे में अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके से बना हुआ होता है, बीच में मोटा है, किनारे पतला होता है, और इसमें क्या होती है, प्रकाश किरणें एक जगह पर आती हैं। इस वजह से उत्तल लेंस को क्या कहा जाता है? उत्तल लेंस को कहते हैं अभिसारी लेंस। उत्तल लेंस को क्या कहते हैं? अभिसारी लेंस। अभिसारी लेंस का क्या मतलब होता है? अभिसारी लेंस का मतलब होता है कन्वर्जिंग लेंस। क्या मतलब होता है? कन्वर्जिंग लेंस। और इसी में ही अवतल लेंस की बात करते हैं। बहुत कंफ्यूज होते हैं इसलिए हम क्लियर कर रहे हैं। अवतल lens, concave lens. Concave lens की बात करते हैं तो कुछ इस तरीके से आपका लेंस होता है, कॉनकेव लेंस। और इसमें क्या होता है, जब भी कोई प्रकाश किरण आती है, जब भी कोई प्रकाश किरण आती है तो अपनी जगह से फैल जाती है। ठीक, तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं अपसारी लेंस। इसको हम क्या कहते हैं? अपसारी लेंस, डाइवर्जिंग लेंस। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं डाइवर्जिंग लेंस। तो ये तो दिया ही नहीं था, चलो इनको कोने में कर दो। क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? ये दोनों क्लियर हुए कि नहीं क्लियर हुए? उत्तल लेंस और अवतल लेंस क्लियर हुए कि नहीं क्लियर हुए? उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण क्लियर हुए कि नहीं क्लियर हुए? और इसी तरीके से जब उत्तल दर्पण को उच्च अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबो दोगे, अपसारी लेंस मतलब अवतल लेंस की तरह बिहेव करने लगेगा। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। ध्वनि का वह अभिलक्षण कौन सा है जिसके कारण समान तारत्व और तीव्रता की दो विभिन्न ध्वनियों के बीच विभेदन हो सकता है? अलग अलग, सुनिए ध्यान से, समान तारत्व और समान तीव्रता मतलब दो ध्वनि तरंगे हैं, दो ध्वनि तरंगे हैं, ठीक है, इनकी सेम फ्रीक्वेंसी और सेम लाउडनेस, सेम लाउडनेस, तो क्या, क्या विभेदन कर सकते हैं? उनकी इंटेंसिटी को, क्वालिटी को, तीक्ष्णता को या फिर एम्पलीट्यूड को। बताएंगे जल्दी से क्या हो जाएगा, किस पर विभेदन किया जा सकता है? इनकी क्वालिटी पर ध्यान दीजिएगा हमेशा ही। समान तारत्व और समान प्रबलता की दो ध्वनि तरंगों के बीच में अंतर हम कैसे कर सकते हैं? उनकी क्वालिटी को देख करके, उनकी गुणता को देख करके। अगला 24 नीचे दिए गए कथन में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन सत्य नहीं है? लोटनिक घर्षण, rolling friction is greater than sliding friction, sliding friction is less than static friction. सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से कम होता है, static friction is greater than rolling friction, स्थैतिक घर्षण लोटनिक घर्षण से अधिक होता है, sliding friction is greater than rolling friction. अब यहाँ पर बात करेंगे फ्रिक्शन की। क्या होता है फ्रिक्शन? जानते हो फ्रिक्शनल फोर्स एक तरीके का कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। दो सतह एक दूसरे के बीच में अपोजिट फोर्स लगा रही होती है, उसे कहा जाता है फ्रिक्शनल फोर्स। तीन तरीके का होता है, रोलिंग, स्लाइडिंग और स्टैटिक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। बात करी जाए सबसे अधिक मैक्सिमम, सबसे कम, सबसे कम किसका होता है? सबसे कम, अ, अ, घर्षण बल किसका होता है? अगर आपसे पूछा जाए सबसे कम किसका होता है तो बता सकते हो? सबसे कम होता है रोलिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का। सबसे कम किसका होता है? रोलिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का। रोलिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन मतलब लोटनिक का। और सबसे अधिक किसका होता है? सबसे अधिक घर्षण बल किसमें लग रहा होता है? सबसे अधिक होता है स्टैटिक का, स्टैटिक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन मतलब स्थैतिक, स्थैतिक बल, घर्षण बल का। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या रहा है, लोटनिंग का सर्पी से अधिक है। भाई लोटनिंग का तो सबसे कम होता है, रोलिंग का तो सबसे कम होता है, तो क्या हो जाएगा, कौन सा कथन असत्य है? ए वाला आंसर कि rolling force friction is greater than sliding friction तो नहीं, rolling friction is less than sliding friction. सबसे अधिक स्टैटिक का होता है, सबसे कम रोलिंग का होता है, बीच में आता है स्लाइडिंग, तो स्लाइडिंग का तो इससे ऑब्वियस सी बात है ज्यादा होगा। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। Read the statement given below and choose the correct option. Assertion दिया गया refrigerator pipes and painted with a black colour. Reason दिया गया good absorbers of heat are also good radiators, which are of the following is true. Both A and R are true and R is the correct explanation. Both A and R is true and R is not the correct explanation for A. A is not correct but R is correct. Both A and R is not correct. जल्दी से बताएंगे, मैंने देखा ही नहीं कि गलत वाला लगाना है। बिल्कुल साक्षी, बस यही छोटी छोटी सी मिस्टेक जो है हमें एग्जाम में ध्यान रखनी है कि ये नहीं हो हमसे।
ठीक है, ये नहीं हो कि भाई आ रही हैं चीजें लेकिन गलत हो गई, बस देखा नहीं इस वजह से, इसलिए आंख कान नाक खोल के जाना इस एग्जाम में। आप जानते हो रेफ्रिजरेटर के पाइपों पर काला पेंट किया जाता है, ठीक है, काला ताकि अवशोषण करें, अवशोषक करें। तो अच्छे अवशोषक अच्छे विकिरक भी होते हैं। Good reflector are good radiator, ठीक है, गुड एब्जॉर्बर और गुड रेडिएटर, ये भी होता है। तो वही चीजें कह रहा है मैम, हर हर बार सही समझ कर लगाती हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, तो ये किसका नियम है? ये विकिरण और उत्सर्जक के लिए किरचॉफ का नियम कहता है। अच्छे अवशोषक ऊष्मा के अच्छे अवशोषक विकिरक भी होते हैं। तो दो के दोनों ही सही लिखे गए और सही व्याख्या भी कर रहे हैं रीजन का। चलो आगे देखेंगे अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 26। दो उदासीन वस्तुएं एक दूसरे के साथ रगड़ी जाती हैं तब अर्जित कर सकती हैं। दो उदासीन वस्तुएं मतलब कोई भी चार्ज नहीं है, अनचार्ज बॉडी, न्यूट्रल ऑब्जेक्ट आपस में रगड़ा जाता है तो क्या होता है? Unlike charges of same magnitude, समान परिमाण के विजातीय आवेश होते हैं, समान परिमाण के सजातीय आवेश होते हैं, like charges of same magnitude, विभिन्न परिणामों के विजातीय आवेश होते हैं, या like charges of different magnitude. बताएंगे जल्दी से बताएंगे इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा। दो न्यूट्रल ऑब्जेक्ट को आपस में रगड़ा जाता है तो उनमें क्या हो जाएगा? समान परिमाण के अलग अलग आवेश, विजातीय आवेश, अनलाइक चार्जेस। आप जानते हो ना क्या होते हैं लाइक चार्जेस, क्या होते हैं अनलाइक चार्जेस, क्या होते हैं? लाइक चार्जेस होते हैं, लाइक चार्जेस ऐसे चार्जेस होते हैं जिनको हम क्या कहते थे? सजातीय आवेश। जिनको हम क्या कहते थे? जिनको हम कहते हैं सजातीय आवेश, लाइक चार्ज, मतलब पॉजिटिव पॉजिटिव और निगेटिव निगेटिव, इनमें तो कुछ होगा ही नहीं। लेकिन अनलाइक चार्जेस क्या होते हैं? अनलाइक चार्जेस क्या होते हैं? विजातीय आवेश क्या होते हैं बता सकते हो? विजातीय आवेश क्या होते हैं? एक जब पॉजिटिव चार्ज और एक जब निगेटिव चार्ज आपस में आते हैं, तो ये होता है हमारा unlike charges. Unlike charges of same magnitude, समान परिमाण के विजातीय आवेश आ जाते हैं। अगला प्रश्न 27, जबरदस्त क्वेश्चन, और इसमें ना तुम्हारा सिर्फ और सिर्फ दिमाग चेक होगा। ये क्या है, इतने छोटे का ही होगा ये, इन्हें किसने पीट दिया?
अच्छा चलो पोल दो। अभिकथन और कारण, रात भर किसी कमरे में रखे जाने पर सुचालक का ताप कुचालक की तुलना में अधिक होता है। एक कमरे में जिसका टेम्परेचर सेम हो, ठीक है, दो ऑब्जेक्ट रख दी जाए, एक सुचालक वस्तु एक कुचालक वस्तु, क्या सुचालक का ताप कुचालक के कंपैरिजन में अधिक होगा? रीजन, चालकों से ऊष्मा का प्रवाह बहुत धीरे होता है, उन्हें गर्म होने का अनुभव कराता है। देखेंगे दिमाग सबका दम होता है, कितना भी मेहनत करो धोखे धोखा देता है। प्रीति कह रही है, प्रीति धोखा खा के बैठी हो क्या? आज सुबह से बहुत धोखे मिले तुम्हें, सुबह से मैराथन चल रही है तो सुबह से बहुत क्वेश्चन गलत हुए क्या तुम्हारे? बताएँगे क्या हो जाएगा इसमें? ए लगा रहे हैं, ए। आप बताओ, आप बताओ, आप एक कमरे में बैठे हो, तुम्हारे रूम का टेम्परेचर ट्वेंटी है, ऐसा थोड़ी होगा कि लकड़ी का टेम्परेचर कुछ और होगा, तुम्हारा कुछ और होगा, रात में भर पूरा है तुम्हारा, तो भाई किसी का ताप अधिक किसी का ताप कम ऐसे नहीं होता है। पहला वाला तो गलत हो गया, पहला वाला तो गलत हो गया, अभी कथन गलत हो गया। चालकों में ऊष्मा का प्रवाह बहुत धीरे होता है, ऐसा होता है? चालकों में ऊष्मा का प्रवाह हुई उसी तरीके से होता है, तेज होता है। क्या करेक्ट होगा इसमें? अभिकथन और कारण दोनों ही गलत लिख दिए गए हैं, अभिकथन और कारण दोनों ही गलत लिखे गए हैं। ये है तुम्हारा दिमाग, मतलब बिल्कुल daily life science, daily life science लगानी थी वो भी तुम नहीं लगा पाए, है ना। डेली लाइफ वाली साइंस लगानी थी, तुम नहीं लगा पाए। तुम्हारे कमरे में जितनी चीजें रहेंगी, अब भाई तुमको जितना, दो क्वेश्चन हमने तुम्हें पढ़ाया, तुमको भी पढ़ाया और तुम्हारे साथ मान लो कोई लड़की दूसरी भी उसको पढ़ाया, दोनों को जब दो चीजें पढ़ाएँगे तो दो ही क्वेश्चन आएँगे ना। ऐसे कमरे में दो वस्तुएँ रहेंगी, दोनों का ताप समान रहेगा ना, ठीक है। ऐसा थोड़ी होता है फ्रिज में आलू रख के आते हो, मटर रख के आते हो, मटर ज्यादा ठंडी निकल के आती है, आलू कम ठंडी निकलती है, सेम टेम्परेचर। चलो अच्छा आगे बढ़ते हैं। नियत क्षेत्रफल पर लगाए, किसी ईंट द्वारा लगाए नियत क्षेत्रफल पर लगाए जाने वाले दाब के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? दाब क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, दाब की दिशा आरोपित बल की दिशा के विपरीत होता है, दाब और बल का मात्रक एक ही होता है। बताएँगे क्या हो जाएगा? हाँ बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया शेखर, आप जानते हो इसमें क्या लगाना है, बस P is equals to F upon में A, P is equals to F upon में A। एरिया ज्यादा होगा, एरिया ज्यादा होगा, फोर्स कम लगेगा, प्रेशर कम लगेगा, फोर्स नहीं प्रेशर, एरिया ज्यादा होगा प्रेशर कम लगेगा, प्रेशर ज्यादा लगेगा मतलब एरिया कम है। कौन सा कथन सही है? दाब क्षेत्रफल के, दाब क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती इनवर्सली प्रोपोर्शनल, बिल्कुल सही है। दाब की दिशा आरोपित बल की, विपरीत दिशा में होती है, क्या ऐसा होता है? क्या ऐसा होता है? बिल्कुल गलत। विपरीत दिशा में नहीं होती है। अब अलग अलग हो सकती है, एक भी दिशा हो सकती है, कोई ज़रूरी नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है, ये गलत है। इन दोनों का यूनिट सेम होता है तो ये भी गलत है। क्या होगा? केवल और केवल ए वाला ऑप्शन सही है, केवल और केवल ए वाला ऑप्शन। कोई ऐसा है जिसको ये ना समझ में आया हो? बी वाला ऑप्शन, मतलब ओनली ए और बी वाला ऑप्शन। ऐसे जब प्रश्न देगा तुम्हारा दिमाग कंफ्यूज हो सकता है। ओनली ए तुमने ए वाले गोले पर ही भर दिया तुमने। ध्यान से लगाना कि ऑप्शन इसमें ए सही है, गोला तुमको बी वाला भरना है, गोला तुम्हें बी वाला भरना है, तुम्हें ध्यान रखना। आगे देखेंगे, ये भी इसी से संबंधित क्वेश्चन। बड़ी और चौड़ी पट्टियों वाले कंधे में लटकाने वाले बैग को उठाकर ले जाना अधिक आसान क्यों होता है? अधिक आसान क्यों होता है? बैग द्वारा लगाए जाने वाला बल बढ़ जाता है, बैग द्वारा लगाए जाने वाला दाब बढ़ जाता है, बैग द्वारा लगाए जाने वाला बल घट जाता है, या फिर दाब घट जाता है। P is equals to F upon A। बड़ी और चौड़ी पट्टियाँ कंधे में एरिया बढ़ाएँगी, एरिया बढ़ाएँगी तो फोर्स प्रेशर कम लगेगा। बैग द्वारा लगाया जाने वाला दाब घट जाता है जब हम एरिया को बढ़ा देंगे। करेक्ट आंसर कौन सा वाला हो जाएगा? डी वाला आंसर। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? डी वाला आंसर, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर तीस, नीचे दिए गए कथनों में कौन सा कथन अवतल लेंस द्वारा बने प्रतिबिंब के लिए सदैव सही है? अवतल लेंस के द्वारा बताएँगे। अवतल लेंस में कैसा प्रतिबिंब बनता है? उल्टा तथा बिंब से बड़ा बनता है, उल्टा तथा बिंब से छोटा बनता है, सीधा तथा बिंब से बड़ा बनता है, सीधा तथा बिंब से छोटा बनता है। अवतल लेंस में आप जानते हो, चलो अवतल लेंस और उत्तल दर्पण, इन दोनों में इमेज सेम बनती है। कैसी बनती है? आभासी, सीधा और वस्तु से छोटा। आभासी, सीधा और वस्तु से छोटा, मतलब virtual, erect and diminished. Virtual, erect and diminished. समझ गया कि नहीं समझ गया? आभासी, सीधा और वस्तु से छोटा, तो कहीं कहीं दिख रहे हैं उल्टा तो बन, नाम ही नहीं लिया, उल्टा तो नाम ही नहीं लिया, बड़े का तो नाम ही नहीं लिया। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? डी वाला। कॉन्सेप्ट पता है, तुरंत आंसर मार्क करो, तुम्हें ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। कैसा बनेगा? सीधा बनेगा, आभासी बनेगा, वस्तु से छोटा बनेगा। डी वाला। कोई कंफ्यूजन किसी को? कोई कंफ्यूजन किसी को कि हमें नहीं आ रहा है चीजें, नहीं पढ़ रहे? इसीलिए कहते अगर आप क्लास करते हो स्टार्टिंग से, मैराथन क्लास में बहुत मजा आती है, और अगर नहीं कॉन्सेप्ट ही नहीं आता है तो कहाँ से तुम्हें मजा आएगा बताओ।
अच्छा तुमने क्वेश्चन ही गलत पढ़ा, इसलिए लास्ट टाइम मैराथन क्यों करवाई जाती है? क्वेश्चन ताकि आप स्पीड में पढ़ो, पढ़ना सीखो क्वेश्चन को। नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए, सही कथन का चयन कीजिए। अभी कथन, दो भागों में तोड़े जाने वाला चुंबक अपना चुंबकत्व तो खो देता है। रीजन दिया गया कि चुंबक के ध्रुवों पर चुंबकीय क्षेत्र सबसे प्रबल होता है। भाई ये तो हमें कुछ कानों में तुम्हारी बात गई कि नहीं गई कि चुंबक के ध्रुवों पर चुंबकीय क्षेत्र अधिक होता है, ये तो हमारे कानों में बात चली गई, लेकिन पहली वाली बात नहीं गई कि भाई चुंबक को दो भागों में तोड़ देते हो तो चुंबकत्व खो देता है। क्या हो गया? अभिकथन तो गलत है लेकिन रीजन सही दिए गए हैं। क्या हो जाएगा? डी वाला ऑप्शन। अभिकथन तो गलत है लेकिन रीजन सही दिया गया है, डी वाला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। किसी चुंबक को लोहा रेतन तथा सल्फर पाउडर के मिश्रण में फिराया जाता है। एक डब्बा है जिसमें लोहे का चूर्ण भी भरा हुआ है और सल्फर का सल्फर का पाउडर भी भरा हुआ है। इसमें एक चुंबक मैग्नेट लेकर के जाते हैं, तो लौह रेतन चुंबक के उत्तरी ध्रुव पर तथा सल्फर जो है दक्षिणी ध्रुव पर। क्या मतलब ये ये इंसान थोड़ी है मैग्नेट जो पता है अच्छा तुमको किनारे वाले लाइन में लगना है, हमको इस किनारे लाइन में लगना है, ये तो गलत हो गए। लौह रेतन चुंबक के दक्षिणी ध्रुव पर, ये उत्तरी ध्रुव पर, लाइन तो लगानी नहीं है भाई, ऑब्जेक्ट को कोई समझ नहीं होती है। केवल लौह रेतन ही समान ध्रुव पर दोनों ध्रुवों की ओर आकर्षित होंगे, लौह रेतन दोनों ध्रुवों से आकर्षित होंगे तथा सल्फर चुंबक के बीच में, भैया इनके अंदर कब से आकर्षण का गुण आ गया? सल्फर के बीच में कब से आकर्षण का गुण आ गया? करेक्ट आंसर कौन सा वाला होगा? करेक्ट आंसर कौन सा वाला होगा बताएंगे जल्दी से। करेक्ट आंसर सी वाला हो जाएगा। भाई केवल लोहे के अंदर ही चुंबकत्व का गुण होता है, चिपकने वाला गुण होता है। चुंबक सिर्फ लोहे की चीजों को आकर्षित करता है, ये नहीं कि अच्छा ठीक है तुम किनारे किनारे लाओ तुमको बीच में ही रख लेते हैं क्योंकि बीच में मेरे पास में स्पेस है तो सल्फर पाउडर तुम आओ बीच में, ऐसे नहीं होता है। सी वाला आंसर सही होगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। राधिका दो एक समान सेलों की श्रेणी क्रम व्यवस्था को दो बल्बों की श्रेणी क्रम व्यवस्था से जोड़ती है। उसे क्या करना चाहिए कि बल्ब का उद्दीपन मंद हो जाए, बल्ब धीरे जलने लगे, इसके लिए उसे क्या करना चाहिए? एक सेल को एक चौक के टुकड़े में बदलना चाहिए, एक सेल को एक धातु की तार के टुकड़े में बदलना चाहिए, एक बल्ब को धातु की तार के टुकड़े में बदलना चाहिए, एक बल्ब को एक सेल में बदलना चाहिए। बताएंगे? शुभम, गजेंद्र, शिवानी, छाया, कुशवंत, मनीषा, निम्मी, सभी बच्चे बताएंगे। दो दो एक समान सेलों की श्रेणी क्रम में व्यवस्था है, बल्ब लगे हुए हैं, बल्बों को जोड़ा गया है एक समान सेलों की, ठीक है, एक समान सेल से जुड़े हुए हैं। क्या करें कि बल्ब धीरा धीरे हो जाए, तो इसके लिए हमको क्या करना है, इसके लिए हमको क्या करना है, जो दो सेल लगे हुए हैं उसकी जगह एक ही सेल लगा दो, है ना, चीजें कम कर दो। भाई जैसे देखो अच्छी वाली एग्जाम्पल डेली लाइफ वाली, एक इंसान एक इंसान खूब बोल रहा है, खूब मेहनत कर रहा है, मतलब खूब, जैसे मान लो टीचर का एग्जाम्पल ले लिया, तुम पढ़ाई करते हो, खूब सुबह से शाम तक की पढ़ रहे हो, जुटे हुए हो दिन भर। कोई इंसान सोचे आखिर इसकी पढ़ाई छुड़वाई कैसी जाए, तुरंत से मोबाइल दे दो और रील खोल करके दे दो, एक घंटा वो ऐसे हाथ ऐसे ऐसे करता रहेगा, एनर्जी खत्म उसकी। तो वही है, अगर हम चाहते हैं ये कम जले, उद्दीपन मंद हो जाए, हम क्या करेंगे, एक सेल को, एक सेल ही काट दो, सेल को धातु के तार के टुकड़े में बदल दो, धातु का तार लगा दो ताकि ता, करंट जाती रहे लेकिन बैटरी जल्दी खत्म हो जाए। ठीक है, तो बी वाला आंसर सही हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला वाला क्वेश्चन, उपयोगी परिणामों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप घर्षण को कम करने के लिए किया जाता है? फ्रिक्शनल फोर्स को कम कौन करेगा? जूतों की तली तलवों पर खांचे बनाना, ट्रकों के टायरों को खांचेदार बनाना, स्वचालित वाहनों के ब्रेक पैड का उपयोग करना, या फिर मशीन में गति पुर्जों के बीच ग्रेफाइट की परत बनाना। बताएँगे जल्दी से, ये सेल मेम्ब्रेन कहाँ से आ गई भाई? सोनम गुप्ता, सोनम गुप्ता, ये सेल मेम्ब्रेन कहाँ से आ गई? बताएँगे क्या हो जाएगा। कभी भी ध्यान रखिएगा, घर्षण को कम करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, घर्षण को कम करना मतलब ताकि वो आसानी से चलता रहे, तो हम क्या करेंगे उसके लिए, उसके लिए हम करेंगे कि जो मशीन है उसमें ग्रेफाइट की परत, क्यों? क्योंकि ये चिकना होता है, क्यों? क्योंकि ये चिकना होता है, तो ग्रेफाइट की परत को उस पर लगा दो ताकि उसका फ्रिक्शनल फोर्स कम हो जाए। चलो अच्छा, थोड़े से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। वायु में ध्वनि का चाल कितना है? 320 मीटर पर सेकेंड, दो घंटे चलेगी। यदि किसी ध्वनि तरंग की तरंग दैर्ध्य 640 सेंटीमीटर है, इसका आवर्तकाल कितना होगा? स्नेहक के रूप में, बिल्कुल सही लक्ष्मी गुप्ता, जल्दी से बताएँगे। ध्वनि की चाल, ठीक है, चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय, और यहाँ पर आपका तरंग दैर्ध्य दिया गया है, तो v is equals to C nu, या ये वाला नहीं, ये वाला v is equals to nu lambda, कौन सा फॉर्मूला लगेगा? V is equals to nu lambda, जहां पर चाल दी भी दी गई है और न्यू जानते हो फ्रीक्वेंसी होती है, जिसको वन बाई टी भी लिख सकते हो, जिसका फॉर्मूला क्या लगा दोगे, वन बाई टी लगा दोगे। तो यहाँ पर v is equals to one by T into lambda, मतलब लैम्डा बाई टी। आवर्तकाल कितना हो जाएगा, t is equals to lambda by v। Lambda कितना दिया गया, 640 सेंटीमीटर। वेलोसिटी कितनी दी गई है, 320 मीटर पर सेकंड। तो एक सेंटीमीटर, एक मीटर में 100 सेंटीमीटर, 100 से कर दो डिवाइड, बत्तीस दूनी चौसठ, दो बटे में सौ मतलब zero point zero two second, zero point zero two second. किसको किसको नहीं आया एक बार जल्दी से कमेंट करेंगे। आगे आना सभी को, पूजा, मोहिनी, दिव्या, छाया, कांता, रियांश, कीर्ति, पायल, नैन्सी, सभी को आ गया है आंसर की नहीं? V is equals to nu lambda होता है, ये फ्रीक्वेंसी, ये न्यू यहाँ पर क्या है, frequency, frequency is equals to जानते हो वन बाई टी होता है, वन बाई टी वैल्यू रख दोगे तो क्या हो जाएगा, t is equals to lambda by v। तुम्हें नहीं आया, अभी आया कि नहीं आया ये बताओ। सीटेट क्लासेस अभी नहीं आया, अभी भी नहीं आया, बताओ जल्दी से। अब तो आ गया होगा। डी मेरा सही है, बहुत बढ़िया काजल ठाकुर। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 36, किसी खरगोश की अधिकतम गति 56 किलोमीटर पर आ रहा है, यदि उसे 25 किलोमीटर की दूरी तय करनी है तो वह दूरी कितने मिनट में तय करेगा? टाइम पूछा गया है, यदि वह जितना तेज दौड़ सकता है दौड़े। समय बराबर दूरी बटे में चाल। शेखर क्या नहीं आया? सीटेट क्लासेस को आ गया है, बहुत बढ़िया। इसे बताएंगे। चाल बराबर दूरी बटे समय, समय बराबर दूरी बटे में चाल। डिस्टेंस कितनी है 25 किलोमीटर, स्पीड कितनी है 56, भाग दे दो 2.54। एक मिनट अभी गड़बड़ा गड़बड़ हो गया, करो इसको, किलोमीटर और घंटे में है ये, ठीक है। तो ये कितने में आ जाएगा, घंटे में आ जाएगा, एक घंटे में। ये मिनट में आंसर दिए गए हैं, एक मिनट में 60 सेकंड। तो इसको हम क्या करेंगे, मिनट में कन्वर्ट कर देंगे, कर दो, लगभग 2.54 मिनट आ जाएगा, 2.54 मिनट। तो करेक्ट आंसर कितना आ गया, 3 मिनट। करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, 3 मिनट आंसर आ जाएगा। समझे? बताएंगे जल्दी से। नैन्सी आकांक्षा, मैं आप सॉल्व करो, तुक्का हम लगाएंगे। हाँ हाँ हाँ, ये देखो हम सॉल्व करें तुक्का ये लगाएंगी। पढ़ लिए तुम्हारा कमेंट हम।
ठीक, ए आंसर पक्का सभी का आ गया ना? एक बार जल्दी से कमेंट करेंगे किसका आंसर आ गया है। दो मिनट होगा ना ना भाई तीन मिनट होगा, तीन मिनट का काजल एक बार फिर से चेक करो। एक यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, एलिसा बुखार से पीड़ित है, उसकी सहेली से उसका ताप रोग विषयक तापमापी में देखा और पाया कि वह 101 डिग्री सेंटीग्रेड और दाईं ओर दो भाग अधिक, 101 था और दाईं ओर दो भाग अधिक था, दो बड़ी रेखाओं के बीच पाँच भाग है। अगर तुमने ये लाइन नहीं पढ़ी तो तुम इस क्वेश्चन को नहीं बना सकते हो। दो रेखाओं के बीच में पाँच बड़ी लाइन, तो पाँच भाग का मतलब है एक, एक भाग मतलब पाँच भाग का मतलब है एक भाग, तो एक भाग का मतलब क्या हुआ, एक बटे में पाँच मतलब पाँच दूनी दस। कह रहा है 101 के आगे दाईं ओर दो भाग अधिक है, तो दो भाग का क्या मतलब हुआ, 0.2 इंटू टू मतलब 0.4, तो 101 में 0.4 डिग्री सेंटीग्रेड। ये क्वेश्चन आया, तुम चेक कर लो काजल, हम चेक कर चुके, बहुत बार लगवा चुके, अभी कुछ दिन पहले ही लगवाए थे। चेक चेक है, मेरा चेक है, पूरी तरीके से चेक है, इसलिए तुम एक बार दोबारा से चेक कर लो। एलिशा को बुखार है 101 के आगे दो भाग अधिक है, दो बड़ी रेखाएँ, मतलब जानते हो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच, तो यही मतलब ये है, पाँच का मतलब है एक, तो एक का मतलब कितने के, पॉइंट टू के। समझ में आया ये वाला क्वेश्चन की नहीं? ये वाला क्वेश्चन समझ में आया क्या? हाँ 2.5 है ना, तो 2.54 उसको हम तीन मान लेंगे। आपको पता है ना कि पॉइंट के बाद चार के आगे कुछ भी होता है। क्या बोल रहे हो तुम लोग? 2.5 डिस्टेंस दिया है, अच्छा 2.5 किलोमीटर, कोई दिक्कत नहीं, तुम सॉल्व करो इसको, कोई दिक्कत नहीं। 2.5 क्वेश्चन तुम सॉल्व करो, कर दें कैलकुलेशन कर दें। लो भाई 2.5 बाई 56, पॉइंट हटाया जीरो बढ़ाया, ऊपर 60 से मल्टीप्लाई करवा दो, दो दो नहीं चार, दो अट्ठे सोलह, तीन छः पच्चीस तीन पचहत्तर, पचहत्तर बटे में अट्ठाईस आ गया। देखो चेक करो, आप चेक करो। हाँ 2.5 ये मैंने जल्दी जल्दी में 225 लिख दिया। अब क्वेश्चन को चेक करो, चलो अच्छा आगे देखते हैं। थर्टी एट, अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए तड़ित झंझा बादलों का गर्जन के दौरान कौन सा मानव क्रियाकलाप नहीं करेगा? जब बादल गरजते हैं तो कौन सा मानव को हमें अपनी सुरक्षा के लिए हमको क्या नहीं करना चाहिए? तार वाले फोन से बातचीत करना नहीं चाहिए, जमीन पर उडकू होके बैठना चाहिए, मोबाइल का फोन प्रयोग करना चाहिए, छोटे पेड़ों के नीचे शरण लेना चाहिए। अपनी सुरक्षा के लिए हमें क्या नहीं करना चाहिए? उड़कू होके बैठना चाहिए, मोबाइल का प्रयोग करना चाहिए, छोटे पेड़ के अगर हो गया तो वहां पर बैठे रहो, लेकिन तार वाले फोन से बातचीत ना करो भाई, तार वाले फोन से ना चिपक जाओगे तुम। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से किनमें ध्वनि तरंगे गति नहीं करती हैं? ध्वनि तरंगे किसमें गति नहीं करेंगे? आप जानते हो ध्वनि तरंगों को चलने के लिए चाहिए माध्यम के कण, ध्वनि को तरंगों को चलने के लिए चाहिए माध्यम के कण, और ये निर्वात में, निर्वात में गमन नहीं करती हैं। सबसे ज्यादा स्पीड किसमें होती है? सबसे ज्यादा स्पीड होती है सॉलिड में, फिर किसमें होती है? लिक्विड में, फिर किसमें होती है? गैस में होती है। तो ये निर्वात में गमन नहीं करती है, डी आंसर। आगे देखेंगे, what is the relationship between loudness of sound and its amplitude? ध्वनि की प्रबलता और उसके आयाम के बीच में क्या संबंध है? ध्वनि की प्रबलता और उसके, ध्वनि की प्रबलता और उसके आयाम के बीच में ध्यान रखिएगा, लाउडनेस जो होती है आयाम के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। लाउडनेस जो होती है वो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला भी होता है, इसे भी आप याद रखिएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। ये वाला क्वेश्चन एक ध्यान रखना, इसको आप अलग से नोट कर लेना, इसीलिए लेकर के आए, आपको एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी से ही आपको आइडिया हो जाएगा, इसी से आपको आइडिया हो जाएगा। स्तंभ का को स्तंभ खा से मैच करवाना है। पिन होल कैमरा, बहुरूपदर्शी जिसको कैलिडोस्कोप कहते हैं, परिदर्शी जिसको पेरिस्कोप कहते हैं, न्यूटन का चक्र, इनको बनाने एक जो है प्रयोग करवाया जाता है। एक तीन बजे तक क्लास चलेगी तो तीन बजे तक तो रहो ही नहीं तो तुम्हारा सब छूट जाएगा। इकतालीस क्वेश्चन कर चुके हैं, इनको प्रयोग करवाया गया था। अब इनके प्रयोग के लिए आखिर हम इनको बना कैसे सकते हैं, कैसे बना पाएंगे ये देखना है, कैसे बना पाएंगे। तो पिन होल कैमरा के लिए हमको क्या क्या चाहिए? पिन होल कैमरा के लिए हमको विभिन्न आकार के दो डब्बे और एक पारभासी पर्दा चाहिए, ठीक है। विभिन्न आकार के दो डब्बे और पारभासी पर्दा। बहुरूपदर्शी कैलिडोस्कोप, कैलिडोस्कोप में जो है हम लोग प्लेन मिरर का प्रयोग करते हैं और प्लेन मिरर के साथ साथ इसमें, इसमें हमको क्या चाहिए? बहुरूपदर्शी में हमको क्या चाहिए होता है? बहुरूपदर्शी में हमको क्या चाहिए होता है?
बहुरूपदर्शी में हमको चूड़ी वूड़ी भी, तीन आयताकार दर्पण पट्टियां, एक गोलाकार समान दर्पण, समतल दर्पण की तस्तरी, चूड़ियों के कुछ टुकड़े, गत्ते का ट्यूब और चक्रिका, इतनी चीजें हम प्रयोग करते हैं कैलेडोस्कोप में। परिदर्शी में, परिदर्शी में किसका प्रयोग करते हैं? परिदर्शी में दो समतल दर्पण और एक कठोर गत्ता डिब्बा, इसका प्रयोग करते हैं। और न्यूटन का, न्यूटन का चक्र बनाने के लिए वृत्तीय गत्ता होता है जिसका ऊपरी हिस्सा सात रंगों से पेंट किया हुआ होता है, और एक कील, ऊपरी गत्ता एक सात रंगों से पेंट किया हुआ होता है। ये है न्यूटन का चक्र। तो याद रखिएगा, देखो ऐसे करके याद कर लेना। पिन होल कैमरा में डब्बा चाहिए, पर्दा चाहिए, कैलेडोस्कोप में चूड़ी वूड़ी भी चाहिए, तीन आयताकार दर्पण की पट्टियां चाहिए, एक गोलाकार समतल दर्पण चाहिए, गत्ते की ट्यूब चाहिए। परिदर्शी में, परिदर्शी में क्या चाहिए? समतल दर्पण, एक कठोर डब्बा चाहिए, न्यूटन के चक्र में कील चाहिए और बड़ा सा डब्बा। क्या क्या कह रही भारती, क्या कह रही है? ये क्वेश्चन दिया कितना, क्या कैसा? बी वाला आंसर सही है। एनसीईआरटी से एज इट इज लाइन यहाँ पर उठाई गई है, इसलिए आप डायरेक्ट ही इसको पढ़ लो। ये क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण है। एबीसीडी को मैच करवाना था, बिल्कुल एबीसीडी को मैच करवाना था इसमें। Forty two, question number forty two देखेंगे, इसमें क्या कह रहा है। इंद्रधनुष बनाने की प्रक्रिया, स्क्रीनशॉट लेना, बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लो, मतलब इसको रिवाइज करके जरूर जाना, फिर बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल बताया है पहले मैंने। इन इन सब चीजों को देखो, क्वेश्चन वही लेकर के आए गए हैं जिसके बाद तुमको फिर बुक खोलने की जरूरत नहीं है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाएंगे। इंद्रधनुष बनता है तो आप सभी जानते हो, पानी की जो बूंदें होती हैं, पानी की जो बूंदें होती हैं, पानी की जो बूंदें होती हैं किसका प्रिज्म की तरह काम करती हैं, जाती हैं अपने मार्ग से लपेट करके फिर से वापस आ जाती है। कुछ इस तरीके से बनता है इंद्रधनुष। तो इंद्रधनुष बनने की प्रक्रिया का वर्णन करता है। ए बी सी डी ई की पहचान करनी है। सूर्य का प्रकाश जब पानी की छोटी छोटी बूंदों पर पड़ता है तो कुछ किरणें दोनों माध्यमों के बीच की सतह पर ए हो जाती हैं। कुछ किरणें क्या होती हैं, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर माध्यम चेंज हुआ, यहाँ पर वायु है, यहाँ पर पानी है, तो यहाँ पर कौन सी घटना हुई, अपवर्तन की घटना हुई। कौन सी घटना हुई, अपवर्तन की घटना हुई, और संगठक रंगों में बट जाती है। ठीक, बी सबसे अधिक विचलित, सबसे ज्यादा बेंडिंग, मैक्सिमम बेंडिंग कौन से कलर की होती है, सबसे ज्यादा बेंडिंग होती है बैंगनी रंग की, और जिसकी विचलन सबसे ज्यादा होती है उसकी वेलोसिटी जो है, उसका वेग क्या होगा, क्या होगा? जब सबसे अधिक और उसका वेग क्या होगा? सबसे कम होता है। जिसका विचलन सबसे ज़्यादा, उसका वेग सभी सबसे कम होता है। साथ ही साथ जब रंग, कौन सा रंग सबसे कम विचलित होता है? तो लाल रंग सबसे कम विचलित होता है। ठीक है, लाल रंग की विचलन सबसे कम, तो इसका वेलोसिटी सबसे ज़्यादा होता है। लेकिन लाल रंग की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? लाल रंग की फ्रीक्वेंसी सबसे कम होती है, सात रंगों में सबसे कम होती है। है पीडीएफ भाई, कितनी पीडीएफ तो हमने डाल दी है। क्या होगा? अपवर्तित होगी, बैंगनी होगी, न्यूनतम होगी, लाल होगी, न्यूनतम होगी। समझ गए ए वाला ऑप्शन? ए वाला ऑप्शन समझ गए कि नहीं समझे? ए वाला ऑप्शन समझ गए कि नहीं समझ गए? आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। Question number forty three, forty three question number, नीचे दिए गए बलों पर विचार कीजिए। पेशीय बल, muscular force, magnetic force, frictional force, gravitational force, electrostatic force, non contact force, गैर संपर्क बल। सैटरडे सैटरडे होती है भाई सीटेट की क्लास, सैटरडे होती है। गैर संपर्क बल कौन सा है इसमें जो एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं है? बी और ई, केवल ए बी डी, केवल बी डी ई या फिर बी सी डी ई। बताएँगे। पेशीय बल कांटेक्ट में होते हैं, चुंबकीय बल कांटेक्ट में नहीं होते, घर्षण बल कांटेक्ट में होते, गुरुत्वाकर्षण बल एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं होते, स्थिर विद्युत बल भी एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं होते। बताएँगे क्या आंसर हो जाएगा? बताएँगे तो एक बी वाला हो गया, एक डी वाला हो गया और एक ई वाला हो गया। क्या हो गया? सी वाला। ये है आपके गैर संपर्क बल, ये है आपके गैर संपर्क बल, सी वाला। आ रहा है सभी को समझ में कि नहीं आ रहा ये बताओ। चलो अच्छा आगे देखते हैं। 44 सही विकल्प का चयन करना। अभी कथन दिया गया पराश्रव्य ध्वनि मनुष्यों के लिए अवश्रव्य है। रीजन दिया गया मानव कान की श्रवण सीमा 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की होती है। ए और आर दोनों सही है, आर एक ही सही व्याख्या करता है। ए और आर दोनों सही है, आर एक ही सही व्याख्या नहीं करता है। ए सही है लेकिन आर सही व्याख्या सही नहीं है, ए और आर दोनों ही सही नहीं है। बताएँगे क्या हो जाएगा? देखो कुछ बच्चे ना सिर्फ जो है सोचते हैं हमको एक तो नोट्स मिल जाए, हम उसी को पढ़ लें और उसी से हमारा सिलेक्शन हो जाए। भाई ऐसा तो कहीं पर भी नहीं है। ऐसा होता है तो आज के समय में ना हर एक हर एक इंसान जो है आईएएस, पीसीएस जो जैसा बनना चाहता था, किताबें कितनी पड़ी हुई हैं, कितने क्लास नोट्स बिकते हैं दुकानों में, लेकर के पढ़ करके सिलेक्शन ले लिए रहते। लेकिन सिलेक्शन आज तक उन्हीं का हुआ जिन्होंने खुद से नोट्स बनाए, जिन्होंने खुद से चीजें निकाली, जिन्होंने खुद से मेहनत करी। ठीक है, तो जो ऐसे भटकते रहते हो, कोई टेलीग्राम पकड़ा दो हमको पीडीएफ दे दे, कोई हमको ये दे दो, कोई हमको वो दे दो, नहीं होगा जब तक खुद नहीं लिखोगे। ठीक है, यहाँ पे बताएँगे पराश्रव्य ध्वनि तरंगों के लिए अवश्रव्य है। करेक्ट क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, बिल्कुल मानव कान की भी सही है, तो कौन सा वाला आंसर हो जाएगा? ए वाला आंसर। मैम बनाए थे, बहुत बढ़िया, ठीक है चलो। दाब का एसआई मात्रक पी, दाब का क्या हो जाएगा? पी इज इक्वल्स टू, हाँ इसीलिए तो पढ़ना है, P is equals to F upon में क्या हो जाएगा? न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। दाब का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। डी वाला आंसर सही है। आगे देखेंगे, किसी इमारत में तड़ित चालक क्यों लगाया जाता है? एक ऊपर लाइटनिंग कंडक्टर क्यों लगाई जाती है? बताएंगे। यह तड़ित बिजली को इमारत पर गिरने से पहले ही विकर्षित कर देता है, यह बिजली को उस क्षेत्र में बलपूर्वक गिरा देता है जहां कोई इमारत ना हो। बिजली की इमारत में टकराने पर उत्पन्न आवेश को यह भूमि में संवहित कर देता है, या बिजली की विद्युत शक्ति को एकत्र कर लेता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल, यह जो है बिजली के इमारत में टकराने पर आवेश को भूमि में किस तरीके से, ये देखो जैसे मान लो यहाँ पे लाइटनिंग कंडक्टर एक कॉपर का बना हुआ होता है, कॉपर प्लेट अर्थ से कनेक्ट रहती है, डायरेक्ट अर्थ पर चली जाती है, पृथ्वी के अंदर चली जाती है, तो कोई घर पर कोई प्रभाव आता ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से कौन सा समूह वस्तु का सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाता है? सदैव ही आभासी प्रतिबिंब किसमें बनता है? कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स मिरर और प्लेन मिरर में। Convex mirror, concave lens, plane mirror में। Concave mirror, convex lens, concave lens में। Convex mirror, concave mirror, plane mirror में। बताएंगे सदैव ही आभासी प्रतिबिंब कौन बनाता है? जल्दी से बताएंगे, सदैव ही आभासी प्रतिबिंब कौन बनाता है? उत्तल दर्पण में भी बनता है, अवतल दर्पण लेंस में बनता है और समतल दर्पण में बनता है। बिल्कुल सही। वर्चुअल इमेजेस किसमें बनते हैं? वही था। अगला 48, 5 किलोग्राम द्रव्यमान का कोई पिंड किसी चिकने घर्षण रहित क्षैतिज पृष्ठ पर 10 मीटर पर सेकंड के नियत वेग से फिसल रहा है। इस पिंड को इसी वेग से गति करने के लिए आवश्यक बल कितना होगा? इस पिंड को इसी वेग से गति करने के लिए आवश्यक बल 0 न्यूटन, 50 न्यूटन, 250 न्यूटन या फिर 500 न्यूटन। बताएंगे। चिकने घर्षण रहित नियत वेग से कांस्टेंट वेलोसिटी हो गई, जब वेलोसिटी कांस्टेंट हो गई एसेलरेशन जीरो हो गया, एसेलरेशन जीरो हो गया, F is equals to M A के अकॉर्डिंग फोर्स जीरो हो गया। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला आंसर, जीरो न्यूटन।
करेक्ट आंसर क्या हो गया? Zero newton. A answer. Next question forty nine, आपको एक अवतल दर्पण, एक अवतल लेंस, एक उत्तल दर्पण तथा एक उत्तल लेंस दिया गया है। किसी बिंब का विवर्धित प्रतिबिंब, बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए आप उपयोग कर सकते हैं या तो अवतल लेंस अथवा उत्तल लेंस, अवतल दर्पण अथवा उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण अथवा अवतल लेंस, अवतल दर्पण अथवा अवतल लेंस। बताएंगे विवर्धित प्रतिबिंब के लिए आप किसका उपयोग कर सकते हैं? विवर्धित प्रतिबिंब के लिए आप किसका उपयोग कर सकते हैं? बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए आप जानते हो उत्तल दर्पण में तो बड़ा नहीं बनता है, उत्तल दर्पण में तो बड़ा बनता नहीं है, तो उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण हो या फिर अवतल लेंस हो, उत्तल दर्पण हो या फिर अवतल लेंस हो, बड़ा प्रतिबिंब बनेगा नहीं। किसमें बनेगा? उत्तल लेंस और अवतल दर्पण में। सीधा सीधा आंसर, एक कॉन्सेप्ट सब पे लगाओ, ऐसी चीजें सीखो जो कि सब पे लग जाए, तुम्हारा क्वेश्चन बन गया। ज्यादा चीजें याद करनी ही नहीं है तुम्हें Science में। अगला क्वेश्चन देखो, यहां से भी प्रश्न पूछता है, यदि एक सरल लोलक की आवृत्ति फ्रीक्वेंसी कितनी दी गई है? टू हर्ट्ज, तो यह 16 सेकंड में कितने दोलन पूरा करेगा? कितने टाइम कितना दिया गया है? 16 सेकंड। कितने दोलन पूरा करेगा? नंबर ऑफ ऑक्सीलेशन पूछ रहा है। O is equals to क्या हो जाएगा? एफ टी। क्या होगा? टू इंटू सिक्सटीन, बत्तीस। दोलनों की संख्या कितनी हो जाएगी? बत्तीस हो जाएगी, बी वाला ऑप्शन। दोलनों की संख्या कितनी हो जाएगी? बत्तीस हो जाएगी, बी ऑप्शन। अगला फिफ्टी वन, फिफ्टी वन कौन सा असंपर्क बल का उदाहरण है? देखिए अभी पीछे भी क्वेश्चन पूछा गया, यहां पर भी क्वेश्चन पूछा गया। असंपर्क बल का पेशीय बल, गुरुत्वाकर्षण बल, चुंबकीय बल, बी और सी दोनों। नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स के अंतर्गत कौन आता है? नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स आप जानते हो मस्कुलर फोर्स, हाथ हमारे टच में रहेंगे, गुरुत्वाकर्षण बल दूर से लगेगा, चुंबकीय बल दूर से लगेगा। करेक्ट आंसर कौन सा वाला हो जाएगा? बी और सी, मतलब डी वाला option. Magnetic force and gravitational force, electrostatic force, ये सारे के सारे फोर्स हमारे कौन से होते हैं? नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स होते हैं। अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन यहां से भी पूछ प्रश्न पूछा जाता है। गर्मी लग रही भाई। मान लीजिए आप किसी गैलरी में दीवार पर लगे किसी समतल दर्पण के सामने खड़े हैं। आप दर्पण से तीन मीटर दूरी पर तथा आपका मित्र चार मीटर की दूरी पर खड़ा है। मित्र के प्रतिबिंब और आपके बीच की दूरी कितनी होगी बताएंगे? ये मान लो ये है, ये प्लेन मिरर है, दर्पण से तीन मीटर की दूरी पर आप खड़े हो, और चार मीटर की दूरी पर, चार मीटर की दूरी पर आपका फ्रेंड खड़ा हुआ है। क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है मित्र का प्रतिबिंब, मित्र का प्रतिबिंब भी चार मीटर दूरी पर बनेगा। इमेज किसका है? मित्र का। मित्र के प्रतिबिंब और आपके बीच की दूरी, आपके बीच की ये तीन मीटर और ये चार मीटर, तो आपके प्रतिबिंब और मित्र के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी? चार तीन सात मीटर। बी वाला आंसर सही है। कौन सा वाला हो जाएगा? बी वाला आंसर आपका सही है। किसको किसको आ गया? यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट यहाँ से पूछा जाएगा। एक ये वाला भी देख लो, दो प्लेन मिरर है, दो प्लेन मिरर है, एक दूसरे से थीटा एंगल पर कोई वस्तु रखी गई है। Number of images, number of images का formula 360 upon theta minus one. Generally याद रखिएगा नंबर ऑफ इमेजेस आपकी ऑड नंबर होती है, ठीक, समझे? क्या हो जाएगा? बी वाला आंसर, इस पर भी क्वेश्चन बनेगा तो ध्यान रखिएगा। अगला 53, निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में वायु में ध्वनि की चाल अधिकतम होगी? वायु में ध्वनि की चाल अधिकतम कब होगी बताएंगे? जीरो डिग्री पर, जीरो डिग्री पर आर्द्र वायु में, 40 डिग्री पर शुष्क वायु में, या फिर मॉइस्ट एयर में 40 डिग्री सेंटीग्रेड पर। तो ध्वनि की चाल के लिए आपको पता है माध्यम की आवश्यकता होती है, माध्यम की आवश्यकता होती है। तो कब अधिकतम होगी? मॉइस्ट एयर में 40 डिग्री सेंटीग्रेड पर, मॉइस्ट एयर में 40 डिग्री सेंटीग्रेड पर ध्वनि की चाल अधिकतम होगी। आगे देखेंगे 54, एक मेज पर विरामावस्था में, स्थिरावस्था में किताब रखी गई है, इस पर क्या क्या मतलब है? एक मेज है, इस पर बुक रखी हुई है, इसका क्या मतलब है? Static friction is the only force acting on it, इस पर केवल एक स्थैतिक बल लग रहा है। गुरुत्वाकर्षण बल एकमात्र बल है जो कि उस पर लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, उस पर कोई बल नहीं लग रहा है, उस पर एक संतुलित बलों का युग्म लग रहा है। बताएंगे जल्दी से क्वेश्चन नंबर 54। भाई एक किताब जो है मेज पर रखी हुई है, इसका मतलब क्या है? वो नीचे की ओर नहीं गिर रही है, इसका मतलब है उस पर एक बैलेंस्ड फोर्स एक्टिव एक्टिंग है। बैलेंस फोर्स मतलब मेज भी ऊपर से बल लगा रही है, किताब भी नीचे से बल लगा रही है, एक संतुलित युग्मों का बल काम कर रहा है। डी वाला आंसर। आगे देखेंगे 55, क्वेश्चन नंबर 55 ऐसा प्रश्न भी आपसे एग्ज़ाम में पूछेगा। एक परिवार ने कार द्वारा दिल्ली से जयपुर तक की यात्रा की। यात्रा के आरंभ में पथमापी पर वही ना आपकी जो स्पीडोमीटर लिखी रहती है, ठीक है, मतलब कि उसमें कितना चल चुकी है, कितना चले हो। चार हजार एक सौ सत्तावन किलोमीटर था। यात्रा के अंत में चार हजार चार सौ छत्तीस किलोमीटर था। पूरी करने में उसको समय लग गया पांच घंटे दस मिनट। पहले तो हम टाइम निकालेंगे, पांच घंटे दस मिनट, इसको भी घंटे में कन्वर्ट कर लो, छह पंचे तीस, एक इकतीस बटे में छह घंटे, इकतीस बटे में छह घंटे, है ना। कह रहा हूं औसत चाल क्या होगी, चार हजार पांच सौ सत्तावन में चार हजार, अंतिम चार हजार चार सौ छत्तीस में चार हजार, चार हजार एक सौ सत्तावन माइनस करो, कितना आएगा, जल्दी से माइनस करेंगे, कितना आएगा, two seventy nine, two seventy nine kilometre. औसत चाल पूछ रहा है, चाल बराबर दूरी बटे समय, दूरी कितनी टू सेवेंटी नाइन, समय कितना है इकतीस बटे में छह, इकतीस बटे में छह। ध्यान देंगे, सॉल्व करेंगे इसको, सॉल्व करेंगे इसको, कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, चौवन किलोमीटर पर आर, चौवन किलोमीटर पर आर, सी वाला आंसर। ये कहां से क्या बोले आप, चलो फॉर फिफ्टी सिक्स, आप एक कमरे में जिसकी भौगोलिक दिशाएं आपको ज्ञात नहीं है, आपको दस छड़ चुंबक बार मैग्नेट दिए गए हैं, एक चुंबक के एक ध्रुव को आपके लिए चिन्हित कर दिया गया है, ठीक है, आपको एक चुंबक का एक पोल बता दिया गया है। अब आपको कम से कम कितने और चिन्हित चुंबकों की आवश्यकता होगी जिससे कि आप सभी दस चुंबकों के ध्रुवों की पहचान कर लो। एक का आपको नॉर्थ पोल या फिर साउथ पोल पता है, अब तुमको और कितनों की आवश्यकता है, किसी की भी नहीं, एक की, दो की या तीन की, बताएंगे जल्दी से। एक किसी की भी जरूरत नहीं है भाई, एक की हमको पता है साउथ, उसी से सबका निकाल सकते हैं ना, उसी से सबका निकाल सकते हैं, नॉर्थ पता कर सकते हैं, साउथ पता कर सकते हैं, जो सब कुछ पता कर सकते हैं, तो हमको किसी की आवश्यकता नहीं, हमको उसी से मेरा काम चल जाएगा। ठीक, फिफ्टी नाइन, कथनों को पढ़िए और सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन दिया गया अश्वनाल चुंबक एक अति प्रबल चुंबक है, Horseshoe magnet is a very strong magnet. Reason दिया गया हॉर्सशू मैग्नेट के ध्रुव एक दूसरे के अति निकट होते हैं। भाई इनके दोनों अति निकट हुए ना, बहुत प्रतिचुंबक प्रबल है क्योंकि अति निकट होते हैं। समझाते हैं, सुशील यूपी कह रहे फिर से समझा दो, समझा देंगे अभी, बताएंगे। ए और आर दोनों सही है, ए का स्पष्टीकरण आर नहीं है, ए और आर दोनों सही है लेकिन स्पष्टीकरण आर है, ए सही है किंतु आर गलत है। तो आप जानते हो बिल्कुल सही बात है भाई, ये नॉर्थ और साउथ इतने निकट होते हैं कि इनका जो है ना आकर्षण बहुत अधिक होता है, इनका चुंबकत्व तो इसी वजह से अधिक होता है। तो ए और आर दोनों सही है और आर जो है ए की सही व्याख्या भी कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसे देखेंगे। सिक्सटी, ए बी सी डी चार माध्यमों को निरूपित करते हैं। ए में है एयर, बी में है वाटर, सी में है लोहे की छड़, डी में है निर्वात वैक्यूम। डी में क्या है? वैक्यूम। आप बताएंगे ऊपर दिए गए किन माध्यमों में ध्वनि की गति न्यूनतम और अधिकतम होगी? ध्वनि की चाल मैक्सिमम किसमें होगी, मिनिमम किसमें होगी? आप जानते हो ध्वनि को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। लोहे की छड़ सॉलिड होगी तो ध्वनि की चाल सबसे ज्यादा किसमें होगी? सी में होगी। न्यूनतम किसमें होगी? निर्वात में तो होगी ही नहीं, न्यूनतम किसमें होगी? वायु में होगी। क्या हो जाएगा? सी और ए। न्यूनतम किसमें होगी? सी और ए, मतलब सी वाला ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन किसी को इसमें? निर्वात में तो ध्वनि की ध्वनि चलता ही नहीं है, इसलिए डी वाले से कोई संपर्क ही नहीं है। डी वाला जिसमें भी है काट दो, बचे बी वाला जल में तो बीच में ही होती है। आगे देखेंगे, किसी पानी के जहाज के ढांचे को धारा रेखी बनाने का उद्देश्य क्या है? पानी का जहाज हम धारा रेखी बनाना चाहते हैं, क्यों? ताकि ये तरल कर्षण को निम्न कर सके, रिड्यूस फ्लूइड ड्रैग, उत्प्लावन में वृद्धि कर सके, थ्रस्ट को इंक्रीज कर सके, विस्थापित जल की मात्रा में वृद्धि कर सके, या फिर जहाज के घनत्व को कम कर सके। पानी के जहाज के ढांचे को धारा रेखी बनाने का उद्देश्य क्या है? धारा रेखी बनाने का उद्देश्य है फ्लूइड के ड्रैग को रिड्यूस करना, तरल कर्षण को निम्न करना, जहाज के ढांचे को धारा रेखी बनाने का उद्देश्य है। ए वाला ऑप्शन, ठीक है, ए वाला ऑप्शन। चलो अगला क्वेश्चन, एक, एक वैसा ही क्वेश्चन है ये वाला, वैसा ही क्वेश्चन है डेंसिटी और मास से रिलेटेड। ए वाला ही तो है, कह रही ए वाला क्यों नहीं होगा, इसको बताएंगे। इसको ना तुम सॉल्व कर लेना, अब तो तुम इंटेलिजेंट हो ही गए हो, इसे बताओ, करवा दें, टाइम तो बचा है, चलो ठीक है कर लो। अच्छा मास दिया गया है, वॉल्यूम दिया गया है, एक्स का मास चार बटे में एक मतलब चार, आठ बटे में दस मतलब कि पॉइंट एट, छह बटे में तीन मतलब तीन दूनी छह। द्रवों की समान मात्रा चार एम एल द्रव से भरी हुई परख नली में डाली गई। परख नली में ऊपर से नीचे द्रवों का क्रम क्रमशः होगा। जल का घनत्व एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। जल का घनत्व एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ?
ऊपर से नीचे द्रवों का क्रम क्या होगा? ऊपर से नीचे। सबसे ऊपर कौन सा होगा? वायु होगा, क्योंकि ये तो तैरेगा। जल की डेंसिटी कितनी है? जल की डेंसिटी है one one gram पर सेंटीमीटर क्यूब। तो सबसे ऊपर तो वायु होगा, फिर कौन सा होगा? फिर जल होगा। सबसे ऊपर वायु होगा, फिर जल होगा, क्योंकि इस वायु से कम जल का है। जल से कम किसका है? जल से कम जेड का है, और जेड से कम किसका है? एक्स का है। तो ऊपर से नीचे द्रव का क्रम किसी इस तरीके से दिखाई देगा। सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पर वायु होगा, वायु वाला लिक्विड, फिर यहाँ पर जल होगा, जल दिखाई देगा, फिर नीचे जेड दिखाई देगा, जेड वाला लिक्विड दिखाई देगा, फिर उसके भी नीचे वहां पर एक्स दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि एक्स की कितनी है? चार, जेड की कितनी है? दो, जल की कितनी है? वन, वाई की कितनी है? पॉइंट एट। जिसकी डेंसिटी कम वो ऊपर, जिसकी डेंसिटी ज्यादा वो नीचे। समझ गए? ऊपर से नीचे क्रम में कह रहा था, करेक्ट आंसर आपका ये वाला हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? जल्दी से थम्स अप करेंगे अगर आपको समझ में आ गया है। ये वाला क्वेश्चन अगर समझ में आ गया थम्स अप करेंगे जल्दी से, सही बच्चे करेंगे जल्दी से। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न 63, क्वेश्चन नंबर 63। आपने एक सूची छिद्र कैमरा, वही pin hole camera, pin hole camera बनाया और आपने इसके पर्दे पर एक दूरस्थ रंगीन भवन पर प्रतिबिंब प्राप्त करना चाहते हैं। पर्दे पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है सदैव ही पिन होल, इसको भी स्टार मार्क कर लेना। क्वेश्चन पूछा जाता है पिन होल कैमरे में प्रतिबिंब कैसा बनता है, पिन होल कैमरे में प्रतिबिंब कैसा बनता है, याद कर लीजिएगा चाहे तो इसको, इसको चाहो तो याद कर लेना कैसा इमेज बनता है। Real inverted coloured and highly diminished, वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है, रंगीन बनता है। सबसे बड़ी बात इसमें रंगीन इमेज बनती है और छोटी इमेज बनती है। उल्टी बनेगी, कैसी बनेगी? जैसे तुम हो वैसे बनोगे, उल्टे बनोगे, कलरफुल बनोगे, लेकिन छोटे बनोगे। किसमें? पिन होल कैमरे में। इसका भी स्क्रीनशॉट चाहो तो ले लो, बहुत पूछा जाता है पिन होल कैमरे में इमेज कैसी बनती है। ठीक है, पिन होल कैमरे में इमेज कैसी बनती है? वास्तविक, उल्टी, हाँ बिल्कुल साइड हो गई, उल्टी, रंगीन और अत्यधिक छोटी पिन होल कैमरे में इमेज बनती है। आगे देखेंगे, ये भैया साहब, भाई साहब आ गए, ये भाई साहब आ गए, यहां से भी प्रश्न पूछे जाते हैं।
भाई कौन सा किसका जो वो ज्वाइंट क्लास सिक्स में ही पढ़ते हो ना ज्वाइंट वाला। बॉलिंग का क्रिकेट बॉल क्रिकेट बॉल में बॉलिंग करते हो तो यहाँ पर ये वाला कंधे वाला ज्वाइंट हमारा कौन सा होता है? ह्यूमरस और स्कैपुला ह्यूमरस और स्कैपुला फीमर और कैल्विन फीमर और पेल्विन ह्यूमरस और स्कैपुला इन दोनों का ज्वाइंट किसके अंतर्गत आता है? ये हमारा ज्वाइंट है बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट जिसमें ह्यूमरस सॉकेट ये बॉल का मतलब यहाँ पर एक बॉल लगी होती है, यहाँ पर कंधे में एक सॉकेट लगी होती है। Turning the head in left and right direction गर्दन को लेफ़्ट और राइट डायरेक्शन में मूव करना, ये कौन सा ज्वाइंट होता है? ये हमारा होता है पाइवोटल ज्वाइंट कौन सा होता है पाइवोटल जिसमें कि सिर्फ़ ऐसे ऐसे करके मूव कर सकता है। एल्बो मूवमेंट एल्बो ये कोहनी, घुटना, इनका मूवमेंट कौन सा होता है? ये हमारे हिंज ज्वाइंट होते हैं। कोहनी और घुटने, इनका मूवमेंट हिंज ज्वाइंट और अपर जॉ मूवमेंट ये जबड़ा हमारा फिक्स होता है ना तो ये हमारा फिक्स ज्वाइंट अंगूठे का बताएँगे, अंगूठे का कौन सा ज्वाइंट सैडल ज्वाइंट अंगूठे का कौन सा joint saddle joint correct answer कौन सा होगा? ए वाला आंसर करेक्ट आंसर कौन सा वाला हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा ए वाला। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? Ball and socket joint hello Hindi वाले देख लो। क्रिकेट की गेंद फेंकते हो तब गेंद, वो कंदुक खलिका संधि, कंदुक खलिका संधि जिसको कहते हैं, ऐसे ही कुछ कहते हैं बॉल एंड सॉकेट को शायद। सिर को इसको ना इंग्लिश में ही पढ़ो, हिंदी में पगला जाओगे। सिर को बाएँ और दाएँ घुमाना धुराग्र संधि, कोनी की गति कोर संधि, हँसते हुए ऊपरी जबड़े की गति अचल संधि, तो ये पगला जाओगे इसमें। इंग्लिश में ही पढ़ लो इस वाले क्वेश्चन को, इंग्लिश में ही पढ़ लो इस वाले क्वेश्चन को। चलो अच्छा आगे बढ़ते हैं। Sixty five, question number sixty five, हाँ इंग्लिश ज्यादा अच्छा है। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। उत्तल दर्पण सदैव आभासी और आकार में छोटा प्रतिबिंब बनाता है, ठीक ठीक लग रहे हैं तो क्या तुम्हारी ये बात कानों में जा रही है? अवतल लेंस सदैव आभासी और आकार में छोटा प्रतिबिंब बनाता है। अवतल लेंस आभासी और आकार में छोटा, ठीक है, ये भी हमारे कान में जा रही है। अवतल दर्पण वास्तविक और आकार में छोटे के साथ साथ आभासी और आकार में छोटा प्रतिबिंब बनाता है। थोड़ा ये कम जा रही है हमारे कान में, देखते हैं फिर भी। आवर्धक लेंस की भांति उपयोग करते समय उत्तल लेंस वास्तविक और आकार में आवर्धिक प्रतिबिंब बनाता है। क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, थोड़ा सा ध्यान से बताएँगे। ये वाले दोनों बातें तो हमारे कान में चली गई। उत्तल दर्पण में आभासी और वस्तु से छोटा, अवतल लेंस में आभासी और वस्तु से छोटा। अवतल दर्पण में वास्तविक आकार में छोटे के साथ साथ आभासी और आकार में बड़े प्रतिबिंब बनते हैं।
इस वाले केस में बड़ा प्रतिबिंब बनता है। आवर्धक लेंस की बात उपयोग करते समय उत्तल लेंस वास्तविक और आकार में ये भी आपका गलत लिखा हुआ है। सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। कौन सा? सी वाला आंसर आपका बिल्कुल सही है। चलेंगे अगले वाले प्रश्न पर, बिल्कुल सही बता रही है कि ये वाला प्रश्न ये भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखेंगे क्या कहता है, कोई प्रकाश किरण किसी समतल दर्पण के परावर्तक पृष्ठ पर आपतन करती है। यदि आपतित किरण परावर्तक पृष्ठ पर 40 डिग्री का कोण बनाती है तो आपतित किरण तदनुरूपी परावर्तित किरण के बीच कोण कितना होगा? ध्यान दीजिएगा, आप जानते हो परावर्तन का नियम, रिफ्लेक्शन का नियम, जब भी कोई किरण आती है किसी सतह से टकरा करके वापस उसी मार्ग में चली जाती है। कह रहा है परावर्तक पृष्ठ का आपतित किरण, ये है आपतित किरण, ठीक है, ये है परावर्तित किरण, इससे 40 डिग्री का कोण बनाती है। यहाँ पर ये एंगल दिया गया है 40 डिग्री, आप जानते हो ये होता है 90 डिग्री, तो इतना कितना होगा, ये कितना होगा, 50 में से, सॉरी 90 में से 50, 90 में से पचास, 40 माइनस कर दोगे तो 50 डिग्री आ जाएगा। आप जानते हो angle I is equals to angle R, तो ये भी कितना हो जाएगा, 50 डिग्री हो जाएगा। तो इनके बीच आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच कोण कितना होगा, 100 डिग्री होगा। आपतित किरण और परावर्तित कोण के बीच एंगल कितना होगा, तो 100 डिग्री होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन 68। एक साइकिल सवार 2 मिनट में 360 मीटर की दूरी तय करती है, उसकी चाल ज्ञात कीजिए। चाल कितनी होगी? साइकिल सवार 2 मिनट में 360 मीटर की दूरी तय करता है, चाल बराबर दूरी बटे में समय। यह समय को 2 मिनट को 60 सेकंड से गुणा कर लो, 120 सेकंड। चाल बराबर दूरी बटे समय, दूरी कितनी 360 सेकंड, बारह तीन छत्तीस, तीन मीटर पर सेकंड। कितना आंसर आ गया? तीन मीटर पर सेकंड, सी वाला आंसर आ गया। समझे कि नहीं समझे? हेमलता, आकांक्षा, दिलीप, वंदना, छाया, सुरेंद्र, मोहिनी, पूजा, अमर, पायल, सी वाला आंसर तीन मीटर पर सेकंड। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, जबरदस्त क्वेश्चन। एक ये वाला कॉन्सेप्ट भी रिवाइज करेंगे। एक वस्तु पानी में तैर रही है और उसके आयतन का एक चौथाई भाग पानी की सतह के ऊपर है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही होगा? ठीक, पहले ध्यान दीजिएगा। जैसे मान लो कोई भी ये बीकर है जिसमें कि पानी भरा हुआ है, आपको पता है अगर इसमें कोई वस्तु आती है, एक वस्तु आती है, एक वस्तु आई तो इस पर जो है एक पानी जो है ऊपर की तरफ बायंट फोर्स लगाता है, वस्तु जो है नीचे की तरफ एक, एक अपना अलग वस्तु का भार, वस्तु का वस्तु का भार लग रहा होता है है ना? ध्यान दीजिएगा। अब पहली कंडीशन, अगर बायंट फोर्स और वस्तु का भार बराबर हो जाए, दूसरा condition buoyant force is greater than वस्तु के भार के हो जाए, तीसरी condition buoyant force is less than वस्तु के भार के हो जाए, तब क्या होगा? बता सकते हो? अगर ये दोनों ही बल आपस में बराबर होंगे, बायंट फोर्स और वस्तु का भार आपस में बराबर होंगे, उस कंडीशन में क्या होगा? उस कंडीशन में क्या होगा? उस कंडीशन में होगा, उस कंडीशन में होगा, अगर बराबर है तो ये वस्तु पानी के अंदर डूबती हुई तैरेगी। भाई दोनों बराबर फोर्स लगा रहे हैं। अब दूसरी कंडीशन, अगर वस्तु बायंट फोर्स बायंट फोर्स वस्तु के भार के बराबर बड़ा है, बायंट फोर्स ज़्यादा है, मतलब ये ज़्यादा फोर्स लगा रहा है तो ये पानी में रुकने ही नहीं दे रहा है इसको, मतलब क्या हुआ, आंशिक रूप से तैरेगी, आंशिक रूप से तैरेगी। और अगर बायंट फोर्स कम हो गया वस्तु के भार से, तो भाई पानी का तो कोई वही नहीं चलेगा, जुगाड़ ही नहीं चलेगा, आ करके पूरा दादागिरी के साथ में तली पे आके बैठ जाएगी, तली पर बैठ जाएगी। इसमें क्या होगा, डूबी हुई तैरेगी, ठीक है, पानी में डूबी हुई तैरेगी। समझे कि नहीं समझे? समझे कि नहीं समझे? तो इस कंडीशन में एक बटे चार भाग, मतलब क्या हुआ, बायंट फोर्स ज़्यादा है वस्तु के भार से, तो वही कह रहा है वस्तु पर लग रहा है उत्प्लावन बल, उत्प्लावन बल वस्तु के भार से अधिक है, इसीलिए वन फोर्थ पार्ट तो उस पर तैर रहा है। क्लियर हुआ ये वाला पार्ट? ये वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? जल्दी से बताएँगे। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ आप सभी का कि नहीं क्लियर हुआ? ए वाला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला सेवेंटी वन, कमरे में लकड़ी जलाने से उत्पन्न ऊष्मा कमरे के कोने कोने में फैल जाती है, उस प्रक्रिया को पहचाने जिसके द्वारा ऊष्मा स्थानांतरित होती है। आपको पता है ऊष्मा स्थानांतरण की तीन विधियाँ हैं।
देख लेना, हिंदी गलत लिख दिया। कौन कौन सी चालन, संवहन और विकिरण? चालन, संवहन और विकिरण, ठीक? कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। आपको पता है सॉलिड में ठोसों में ऊष्मा का संवहन कंडक्शन द्वारा होता है। लिक्विड और गैस में, लिक्विड और गैस में ऊष्मा का संवहन कन्वेक्शन द्वारा होता है। और निर्वात में या जिसमें माध्यम ही नहीं होता है उसमें ऊष्मा का संवहन रेडिएशन द्वारा होता है। तो कमरा, कमरा तुम्हारा हीट ट्रांसफर हो रहा है, कमरे में तो एयर प्रेजेंट है ना, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसमें कौन सी विधि होगी? एक तो कन्वेक्शन होगी और एक रेडिएशन होगी। कमरे में हीट ट्रांसफर कन्वेक्शन मतलब संवहन और विकिरण के द्वारा, ए वाला आंसर। सॉलिड पार्ट तो कुछ है ही नहीं ना। चलेंगे आगे, अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी युक्ति अपने कार्य में विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के सिद्धांत का प्रयोग नहीं करती है? विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का नहीं प्रयोग करती है तो किसका प्रयोग करती है? विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव का, heating effect of electric current, विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव, इसका प्रयोग करती है कौन? विद्युत हीटर। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? सी वाला। मोटर, जनरेटर, इलेक्ट्रिक बेल, ये सभी हमारे किस पर प्रयोग करते हैं? विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करते हैं। सी वाला आंसर इस पर सही होगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन 73, क्वेश्चन नंबर 73, सर्दियों की प्रातः नंगे पांव चलते समय हम यह अनुभव करते हैं कि लकड़ी के फर्श की तुलना में मार्बल का फर्श अधिक ठंडा है। इसका कारण यह है कि मार्बल का फर्श लकड़ी की फर्श की तुलना में ऊष्मा को अधिक परावर्तित करता है। लकड़ी के फर्श की तुलना में ऊष्मा का अच्छा चालक है। लकड़ी के फर्श की तुलना में ऊष्मा का हीन चालक है। इसको प्रतिदिन धोया जाता है जबकि लकड़ी के फर्श को केवल बुहारा जाता है। क्वेश्चन नंबर 73, जल्दी से आंसर करेंगे, क्या हो जाएगा? लकड़ी का फर्श आप जानते हो, मार्बल का फर्श समझ रहे होगे, इसको बताना डेली लाइफ से रिलेटेड क्वेश्चन है तुम्हारा ये, कि भाई लकड़ी के फर्श की तुलना में ऊष्मा का अच्छा चालक है कौन? मार्बल। मार्बल हमारा अधिक ठंडा क्यों होता है? क्योंकि लकड़ी के कंपैरिजन में मार्बल ऊष्मा का अच्छा चालक होता है। मार्बल में जल्दी से हीट जो है एब्जॉर्ब हो जाती है। बी वाला आंसर, ठीक है, बी वाला आंसर। यहाँ से क्वेश्चन आपका ये ऑफलाइन वाला पेपर मैंने सोचा था आपको करवाएंगे, ऑफलाइन वाला पेपर है ये।
आ, फिर भी हम इसमें देखते हैं क्या तुम्हारे काम का है। चलो इसे बताओ। ये वाला क्वेश्चन बताओ। मिक्स क्वेश्चन थे, ये वाला क्वेश्चन बताएँगे। रेशमा को अपने कमरे में ज़मीन पर पड़े एक विशाल बक्से को सरकाने के लिए निम्नलिखित में से किस बल से अधिक बल लगाना चाहिए? तुम्हारे घर पे बहुत सारे बक्सा वक्सा पड़ा होगा, तुम चाहते हो कि तुम उसको खिसका दो। तुमको उससे कितना, कौन किससे ज़्यादा फोर्स लगाने की आवश्यकता है बताएँगे? किससे ज़्यादा फोर्स लगाओगे? Static friction, gravitational friction, normal force या मस्कुलर फोर्स? भाई जो रखा हुआ है बॉक्स, उसका जितना फोर्स होगा, जिस बल से रखा हुआ है, जिस स्टैटिक फ्रिक्शन से रखा हुआ है, उससे ज़्यादा फोर्स लगाओगे। तो स्टैटिक फ्रिक्शन से अधिक बल लगाएँगे, ए वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ए वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, आज के लिए इतना ही रखते हैं। कैसी लगी क्लास? चलेगी ये वाला भी बता दो, लाइट से रिलेटेड है। अगला करवा दिए मैक्सिमम, इतना भी करके चले जाओगे ना एग्ज़ाम में, सच बताने बहुत बढ़िया पेपर करके आओगे। इसके पहले वाली मैराथन बायो की थी स्पेशली, आज वाली कुछ बायो का सेक्शन रह गया था तो वो, और फिजिक्स की पूरी की पूरी थी। अब अगली मैराथन जो आएगी वो केमिस्ट्री की आएगी, आने वाले शनिवार में केमिस्ट्री की मैराथन आएगी तो उसको भी अटेंड करेंगे। तो पार्ट थ्री का वेट करना, और वही चीज है ना, अभी खत्म नहीं हुआ है, पार्ट थ्री करेंगे, ठीक है। अभी पार्ट थ्री आएगा केमिस्ट्री का, तो देखेंगे ये वाला। प्रकाश के निम्नलिखित में किस गुण का उपयोग छाया निर्माण की घटना को समझने के लिए किया जाता है? छाया निर्माण की घटना को कौन बताता है? प्रकाश सीधी रेखा में चलता है, प्रकाश तीव्र गति से चलता है, प्रकाश सात रंगों से बना हुआ है, प्रकाश अपारदर्शी वस्तुओं से होकर के नहीं गुजरता है, ठीक है। शनिवार को आएगी एक बजे ही, आने वाले शनिवार को, आने वाले शनिवार को एक बजे ही केमिस्ट्री की मैराथन आएगी। बहुत गलत हुआ, अब तुम जानो तुम्हारा कितना गलत हुआ है। तुम सभी लोग ईमानदारी से, ईमानदारी से पूरा अपना एनालिसिस करो, कितना आ रहा है, कितना गलत हो रहा है, और अभी भी नहीं आ रहा है तो कोई डरने की बात नहीं है, जितना करवाया जा रहा है इसको ही कर लो। जितना हम तुम्हें क्वेश्चन दे रहे हैं इतना ही करके तुम चले जाओगे ना, तुम्हारा बहुत अच्छा आ जाएगा, बहुत अच्छा। क्या होगा, वो छाया निर्माण की घटना के बारे में पूछ रहा है, तो क्या हो जाएगा, प्रकाश अपारदर्शी वस्तुओं से होकर के नहीं गुजरता, बिल्कुल सही है, और प्रकाश सीधी रेखा में चलता है। डी वाला आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। कौन सा आंसर हो जाएगा, डी वाला आंसर। आज के लिए इतना ही। कैसी लगी क्लास जल्दी से बताएँगे, सभी बच्चे कमेंट करेंगे कितने क्वेश्चन कर लिए, पचहत्तर से ज्यादा ही क्वेश्चन कर लिए हम लोगों ने। कैसी लगी क्लास? पूरा का पूरा फिजिक्स एक तरीके से आपका इसमें रिवाइज हुआ है, सारे के सारे सीटेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे, एनसीईआरटी बेस्ड थी, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि आपके बिहार वाले में भी काम करेंगे, हर एक में काम करेंगे। पीडीएफ इसकी Teaching Wallah टेलीग्राम पर मिल जाएगी, Teaching Wallah टेलीग्राम पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी।
साथ ही साथ जो एप्लीकेशन है फिजिक्स वाला एप्लीकेशन उस पर भी मिल जाएगी। तो आज के लिए इतना ही। कैसी लगी क्लास जरूर बताएंगे कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, बने रहिए हमारे साथ teaching Wallah पर। वेट कीजिए पार्ट थ्री का, क्योंकि आज तो ये पार्ट टू था। नहीं देखा है बायो वाला सेशन तो जरूर से देखो जा करके, जबरदस्त सेशन था, पूरा बायो आपका थ्योरी के फॉर्म में उसमें रिवाइज करवाया गया था। और बचा खुचा यहाँ पर फिजिक्स का हो गया, तीसरा वाला पार्ट केमिस्ट्री का आएगा। तो चलो ठीक है, thank you so much, take care. बाकी बिहार वाले जितने बच्चे हैं, भी साढ़े चार बजे क्लास होगी, अभी तीन बजे है ना, हाँ साढ़े चार बजे क्लास होगी और छह बजे आपकी एमपी टेट वालों की क्लास होगी। Thank you so much, take care, bye bye. बाकी भाई जिनके एग्जाम है जो रिकॉर्डिंग देखेंगे, ऑल द बेस्ट, बढ़िया से एग्जाम देना। Thank you.